नमस्कार, welcome to Vedap. Vedap के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। यह हमारी अलजेब्रा की क्लास नंबर सिक्स है और क्वेश्चन प्रैक्टिस का क्लास नंबर फोर होगा। तो आज की क्वेश्चन, आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि root x plus one by root x बराबर थ्री है, जहाँ पे एक्स ग्रेटर देन जीरो है, तो हमको बताना है एक्स स्क्वायर ब्रैकेट में x square minus forty seven की वैल्यू क्या होगी। देखो root x plus one upon में रूट एक्स इक्वल्स टू हमको दे रखा है कितना, थ्री एक्स, और यहाँ पे सॉरी थ्री दिया है, और यहाँ पे हमको दिया है कि एक्स क्या है, ग्रेटर देन जीरो है, और हमको बताना है कि एक्स स्क्वायर ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर माइनस सेवन की वैल्यू क्या होगी। तो यहाँ से हमको पता चल रहा है कि स्क्वायर की वैल्यू चाहिए, तो सबसे पहले क्या करते हैं, जरा इसका स्क्वायर करते हैं, तो x plus one by x हो जाएगा, और इसका स्क्वायर कितना होगा नाइन, और कितना घटा देंगे इसमें से दो, कितना मिलेगा हमको सात। फिर इसका स्क्वायर करो, x square plus one upon में एक्स स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन में से फिर क्या सब्ट्रैक्ट करेंगे दो, तो कितना हो जाएगा फोर्टी सेवन। ये वैल्यू हमको मिली फोर्टी सेवन। अब यहाँ से इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि x square minus forty seven यहाँ पे स्क्वायर होगा, बराबर कितना होगा, यह हो जाएगा माइनस वन अपान में एक्स स्क्वायर। तो इस वैल्यू को बस यहाँ पे पुट कर दो, x square into minus one by x square, तो कितना आंसर आ जाएगा माइनस वन। कौन सा ऑप्शन होगा फोर। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि एट एक्स अपान में two x square plus seven x minus two equals to one, x greater than zero, then the find the value of x cube plus one by x cube. देखो एट एक्स अगर हम इसको सिंप्लीफाई कर ले, क्लास मल्टीप्लिकेशन कर ले, तो ये हमको मिल जाएगा two times x square plus seven x minus two. इसको अगर हम और सिंप्लीफाई करें, यहाँ से अगर हम देखो दो, इसको अगर हम इधर लेते आए, यह हो जाएगा कितना टू एक्स स्क्वायर प्लस, और ये हो जाएगा हमारा माइनस एक्स, ठीक है, या इसको ऐसा रहने देते हैं। हम देखो करना क्या चाह रहे हैं, यहाँ पे माइनस टू ले लेते हैं, प्लस सेवन एक्स बराबर में एट एक्स। देखो यहाँ से हम दो टू एक्स काम ले लेंगे, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ पे एक्स बचेगा, और यहाँ पे कितना बचेगा वन बाई में एक्स बचेगा, प्लस सेवन एक्स बराबर एट एक्स। एक्स एक्स सब में से काम ले लिया तो एक्स हमारा कट जाएगा, यह इधर आ जाएगा तो एक्स आ जाएगा, तो एक्स बराबर one minus one by x बराबर कितना हो जाएगा, तो कोई इधर आ जाएगा एक्स, एक्स एक्स कट जाएगा, तो वन बाई टू। अब इसका हमको क्यूब निकालना है देखो, ठीक है, तो सबसे पहले क्या कर सकते हैं हम, एक्स प्लस वन की वैल्यू निकालना होगा हमको, राइट। तो एक्स प्लस वन की वैल्यू निकालना है तो हम कहेंगे one plus one by x का होल स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, x square plus one by x square minus में यानी यहाँ पे प्लस कितना हो जाएगा, टू टाइम्स, एक सेकंड मैं क्या बता रहा हूँ, देखो इसको इस तरह से लिख सकते हैं हम, x minus one by x का होल स्क्वायर, और यहाँ पे माइनस आएगा तो यहाँ पे फोर टाइम्स क्या कर लेंगे, x into one by x कर लेंगे। तो ये इसकी वैल्यू हमको पता है कितना है, वन बाई फोर प्लस यह हो जाएगा फोर, तो कितना हुआ सेवनटीन बाई फोर। तो यह वैल्यू आ गई x, x plus one by x का, तो x plus one by x की वैल्यू हमको मिल गई कितना, रूट में सेवनटीन बटा में टू। क्लियर है? तो क्यूब पूछा है, क्यूब तो निकाल सकते हैं, क्यूब कितना हो जाएगा बताओ, क्यूब अगर इसका निकालेंगे x cube plus one by x cube निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, इसका क्यूब सत्रह रूट सत्रह बटा में ये इसका क्यूब कितना होगा आठ, माइनस में थ्री टाइम्स इस x plus one by x की वैल्यू कितना हो जाएगी सेवनटीन बाई टू। तो सॉल्व कर लेंगे तो इसको कितना मिल जाएगा हमको, यह हो जाएगा तीन, और हमने अगर आठ सब में से एल, ये एलसीएम ले लिया तो यहाँ फोर, चार तीन बारह, बारह में से सत्रह गया पाँच, रूट सेवनटीन बटा में आठ। कौन सा ऑप्शन होगा, पहला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हमको दिया कि x power four plus x power minus four, तो इसको हम लिख सकते हैं वन अपान में एक्स पावर फोर बराबर कितना दिया पच्चीस निन्यानवे। तो हमसे पूछ रहा है x minus one by x की वैल्यू। देखो यहाँ पे हमको क्या रिवर्स चलना है, ठीक है, कैसे हो जाएगा x square plus one upon में एक्स स्क्वायर की वैल्यू अगर हमको निकालनी होगी तो कितना होगा, देखो इसका जब स्क्वायर करोगे राइट तो यह वैल्यू मिलेगी प्लस टू टू हो जाएगा, तो दो ऐड करके इसका क्या करेंगे हम रूट निकाल लेंगे, तो टू फाइव नाइन दो ऐड करेंगे तो यह कितना हो जाएगा वन और यहाँ पे जीरो यानी छब्बीस सौ एक हो जाएगा ये number, twenty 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 two thousand six hundred one right, twenty six zero one हो जाएगा। तो यह किसका स्क्वायर रूट होगा फिफ्टी वन का। तो अब एक्स माइनस वन अपान में एक्स माइनस वन चाहिए तो इसका स्क्वायर करेंगे फिर यानी हम दो घटाएंगे स्क्वायर रूट निकाल लेंगे, ठीक है, यह कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन का रूट करेंगे तो कितना हो जाएगा सेवन। कौन सा ऑप्शन होगा तीसरा। क्लियर है। और देखो ऐसा आप विजुलाइज भी क्या करो कि अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे तो यह वैल्यू आएगी फिर प्लस माइनस टू आएगी, तो इस वैल्यू की जगह पे हम इक्यावन रख देंगे और माइनस दो घटा देंगे तो कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन हो जाएगा, फिर इसका हम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा सात आ जाएगा। तो आप इसको याद मत करना, बस केवल विजुलाइज करिए, राइट। आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि x cube plus one by x cube minus k का whole square plus x plus one by x minus p का whole square equals to zero where k and p are real number and x not equal to zero, then find the value of k by p. तो देखो अगर ये नंबर इतना का स्क्वायर और इतना का स्क्वायर जीरो है तो यह कब होगा, जब x cube plus one upon में एक्स क्यूब माइनस के जीरो हो। इसका मतलब हुआ एक्स क्यूब वन अपान में एक्स क्यूब की वैल्यू कितना हो गई के। उसी तरह जब एक्स प्लस वन अपान में एक्स माइनस पी की वैल्यू कितना हो जीरो, आप कहोगे एक्स अपान में वन एक्स बराबर कितना हो गया पी। क्लियर है। अब अगर हमको के और पी में एक रिलेशन निकालना है तो ठीक है, और के और पी में रिलेशन निकालना है, और यह देखो, देखो यहाँ से अब हम ऑप्शन की मदद लेंगे कि वह भी क्या पी और पी के टर्म में आना चाहिए, राइट। और यहाँ पे हमारा एक्स के टर्म है तो हमको एक्स क्या यहाँ से एलिमिनेट कर देना है। तो ठीक है, के बाई पी अगर हम करेंगे तो कितना हो जाएगा x cube plus one upon में एक्स क्यूब अपान में कितना होगा x plus one by x. देखो अगर हम इसको ए प्लस बी के फॉर्म में ब्रेक करें तो यह हो जाएगा वो एक्स अपान में वन बाई एक्स हो जाएगा, और नीचे भी वही नंबर है तो यह कट जाएगा। तो हम डायरेक्ट लिखते हैं, तो डायरेक्ट क्या होगा कि ब्रैकेट में a cube plus b cube का क्या होता है ए प्लस बी, दूसरे ब्रैकेट में a square minus a b plus b square, तो एक्स स्क्वायर माइनस इतना इतना करेंगे तो वन प्लस वन अपान में एक्स स्क्वायर, इसकी वैल्यू ये वैल्यू आ गई x square plus one upon में एक्स स्क्वायर माइनस वन। इसका मान हमको निकालना है, यह कितना हो जाएगा, इसका स्क्वायर करो, यह हो जाएगा आपका पी स्क्वायर, राइट। भाई एक्स स्क्वायर माइनस वन की वन स्क्वायर की वैल्यू चाहिए ना, तो पी स्क्वायर माइनस टू, तो यह आ गया पी स्क्वायर माइनस टू, तो यह हो जाएगा पी स्क्वायर माइनस में कितना थ्री। कौन सा ऑप्शन होगा, चौथा। क्लियर है। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया हुआ कि x square minus three x minus one equals to zero, x square minus three x minus one equals to zero. तो हमसे पूछ रहा है कि then find out the value of x square plus eight x minus one up into x cube plus one by x cube की पावर माइनस वन की वैल्यू क्या होगी। देखो हमको बताना है value x square plus eight x minus one, और यहाँ पे देखो इसके पावर क्या है, माइनस वैल्यू है, राइट। पावर माइनस है तो इसको हम बटा में नीचे लेते आएंगे तो यह कितना हो जाएगा एक्स क्यूब प्लस यह भी पावर माइनस हो तो वन बाई एक्स, ठीक है। इसका मान हमको बताना है। तो ऐसा करते हैं कि हम इसमें क्या करते हैं, इस फॉर्म में ब्रेक करेंगे तो एक्स क्यूब माइनस वन बराबर अगर हम थ्री एक्स लिख दें और यहाँ से हम एक्स कॉमन ले लें, तीन और दो का यहाँ पे पावर जीरो तो तीन और जीरो का डिफरेंस तीन, तीन का तीन में से हम क्या करेंगे, देखो एक अगर एक्स यहाँ से बाहर लेते हैं तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे एक्स हो जाएगा, तो बात बनेगी नहीं हमारी, राइट। अच्छा यहाँ पे स्क्वायर है, ठीक है, तो दो, दो में दो का आधा एक हो जाएगा, तो एक बार कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे एक्स बचेगा, यहाँ पे कितना वन बाई एक्स बचेगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा थ्री एक्स, तो एक्स एक्स कट जाएगा, तो हमको एक्स माइनस वन अपान में एक्स की वैल्यू कितना पता चली वन। अब यहाँ से हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं और इस, इस टर्म को हम इस टर्म में लिखने का प्रयास करेंगे। देखिए क्या होगा, यह हो जाएगा एक्स स्क्वायर है ना, x square minus one plus eight x लिख सकते हैं, उसी तरह नीचे लिख सकते हैं हम, नीचे हमारा x cube plus one upon में एक्स है, अभी इसके लिए, अभी के लिए इसको ऐसा रहने देते हैं, राइट।
तो ऊपर हमने क्या किया, इसमें से हम क्या करते हैं, एक्स कॉमन ले लेते हैं, तो एक्स कॉमन ले लेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स माइनस वन अपान में एक्स प्लस एट एक्स। अब नीचे देखो यहाँ पे एक्स की पावर थ्री है, यहाँ पे एक्स की पावर वन है, तो इसका इसका जो गैप बनेगा वह कितना होगा, वन का, मतलब टू का, टू का डिवाइड कर देंगे तो वन, वन से कॉमन ले लेंगे, यानी एक एक्स हम बाहर कर लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पे कोई भी एक्स नहीं तो ये कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर होगा। जब एक्स का मल्टीप्लाई करोगे तो फिर यही पा जाओगे। तो ऊपर चाहें तो हम एक्स एक्स कैंसिल कर सकते हैं। तो देखो हमको फाइनली क्या मिला, यहाँ पे लिख लेते हैं कि एक्स माइनस वन अपान में एक्स प्लस एट और नीचे कितना हो गया, x square plus one upon में एक्स स्क्वायर। बस अब वैल्यू पुट कर देना है। तो x minus one, x minus one by x की वैल्यू कितना, वन, तो ऊपर कितना आ गया नाइन, और स्क्वायर कर दोगे तो कितना हो जाएगा वन वन, और यहाँ पे क्या करेंगे हम टू ऐड कर देंगे, राइट। तो वन में टू ऐड कर देंगे तो थ्री, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा तीन। क्लियर है आप? आगे बढ़े, एक सेकंड, एक सेकंड, गलत हो गया यहाँ पे, यहाँ पे वैल्यू तीन है, माफ़ करना, यहाँ पे एक्स एक्स काट दो तो एक आएगा नहीं, तीन आएगा ना, तो तीन हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा नौ तीन बारह। और यहाँ पे नीचे निकालेंगे तो स्क्वायर करेंगे तीन, तीन का स्क्वायर नौ, नौ में दो और ऐड कर देंगे, ठीक है, नौ दो ग्यारह, ठीक है, तो ये सॉरी आठ तीन ग्यारह हो जाएगा, ये ये हमारा हो गया एलेवन और नीचे कितना हो गया एलेवन, तो इससे कट जाएगा तो कौन सा आंसर होगा एक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे। इफ एक्स बराबर if x plus one by sixteen x equals to three then the value of sixteen x cube plus one upon two fifty six x cube is. देखो अभी तक ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। अभी तक देखो हम क्या कर रहे थे, अभी तक हमको simply x plus one by x का फॉर्म बन जा रहा था और फिर हम इसको सॉल्व कर दे रहे थे। लेकिन यहाँ पे हमने देखा कि यहाँ पे हमको वैल्यू दिया है कितना, यहाँ पे हमको वैल्यू दिया एक्स प्लस वन अपान में सिक्सटीन एक्स बराबर थ्री दिया है, और हमसे पूछा कितना है sixteen x cube plus one upon में two fifty six, two fifty six x cube, इसका वैल्यू पूछा है। तो यानी अगर हम सोलह का क्यूब भी करेंगे तब भी दो सौ छप्पन नहीं आएगा, और यहाँ पे एक है तो यहाँ पे सोलह आने का कोई सवाल नहीं है। तो इस तरह के क्वेश्चन में क्या होता है कि थोड़ा सा आपको नंबर्स को हेर फेर करके यानी इसको इस फॉर्म में बनाना पड़ता है, ठीक है, थोड़ा सा हमको मैनिपुलेशन करना पड़ता है। और यह कैसे आपको स्ट्राइक करेगा, यह टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपकी प्रैक्टिस कितनी है। अगर आप प्रैक्टिस किए रहोगे इन तरह के क्वेश्चन की तभी आप इसको सोच पाओगे, राइट। जैसे हम होता है नंबर सीरीज में रीजनिंग में होता है कि मिसिंग नंबर, वह तभी आप जब उससे पहले क्वेश्चन प्रैक्टिस किए रहते हो तभी आपको वह लॉजिक समझ में आता है कि हमको यहाँ पे क्या करना है। तो सेम यहाँ पे भी, और यहाँ पे एक और रिक्वायरमेंट है कि आपको क्यूब, क्यूब याद होने चाहिए ओरली, बिल्कुल टेबल से याद होनी चाहिए ताकि आप नंबर को ओरली सोच सको, ठीक है, तभी आप जाके पेन उठाओ। तो जैसे देखो अगर हम यहाँ पे दो का गुणा कर देते हैं तो ये टू एक्स हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा वन बाई एट एक्स हो जाएगा।
और जब देखो इसका क्यूब करोगे तो यह एट हो जाएगा, इसका क्यूब करोगे तो यह पाँच सौ बारह हो जाएगा, राइट। और फिर इसमें दो से गुणा कर दोगे तो यह कितना हो जाएगा, ये सोलह बन जाएगा और ये कितना बन जाएगा दो सौ छप्पन। तो समझ रहे हो, तो ये सारी चीज़ें क्या है कि अगर आप प्रैक्टिस होगी तभी आप सोच पाओगे। और नंबर आपको जैसे पाँच सौ बारह का क्यूब याद होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि हम पाँच सौ बारह का पहले क्यूब करें तो फिर तो आप सोच भी नहीं पाओगे ओरली, और इस क्वेश्चन को लगाने में आपके ईजिली बहुत से समय, काफ़ी समय चला जाएगा, राइट। तो देखो हमने क्या बोला कि पहले इस, इसमें दो का गुणा कर लो तो ये कितना हो जाएगा two x plus one upon में कितना हो जाएगा एट एक्स बराबर में कितना सिक्स हो जाएगा। अब इसका क्यूब कर लेते हैं, क्यूब कर लेंगे तो कितना हो जाएगा एट एक्स क्यूब, ये कितना हो जाएगा वन अपान में फाइव ट्वेल्व एक्स क्यूब, इसका क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा देखो पाँच छः छः छत्तीस और एक सौ छत्तीस, एक सौ अस्सी और छत्तीस कितना हो जाएगा दो सौ बारह, दो सौ सोलह, राइट। और यहाँ पे कितना हो गया देखो, अगर जिनको जैसे छः का क्यूब अगर आप याद है तो बहुत अच्छी बात है, दो सौ सोलह। अगर आपको याद नहीं है छत्तीस गुणे छः कर लेना, छः का इसमें मल्टीप्लाई करो वन एट्टी प्लस फिर इसमें करना थर्टी सिक्स, कितना हो गया दो सौ सोलह। तो किसी भी तरीके से आपको, ठीक है, मैं आपको बोलूँगा कि आपको याद होना चाहिए, राइट। ये हो गया दो सौ छ, दो सौ सोलह माइनस में। अब देखो यहाँ पे थोड़ा सा आप ध्यान देना, थ्री ए बी करेंगे तो ए यहाँ पे कितना है एक्स है, टू एक्स है, और यहाँ पे बी कितना वन बाई फोर है, तो यह अल्टीमेटली कितना हो जाएगा one by four into x plus one by x, यानी ए प्लस बी, तो ए प्लस बी की वैल्यू यहाँ पे छः है, तो ये मिला कितना आपको दो सौ सोलह माइनस में यह कितना हो जाएगा छः त्रिक अट्ठारह, यानी हम कहेंगे नौ बटा में दो, इसको सॉल्व कर लो, चार सौ बत्तीस माइनस नौ बटा में कितना दो, ठीक है। इसको सब्ट्रैक्ट कर लेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, यानी four twenty three divide by two. और अब देखो यहाँ से हमको मिला यह मान eight x cube plus five x twelve का। अब इसमें क्या कर लेते हैं, हम दो से गुणा कर लेते हैं, तो दो से गुणा कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा सोलह x cube plus one upon में two fifty six x cube, और यहाँ पे भी दो का गुणा गुणा होगा हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा चार सौ तेईस। कौन सा ऑप्शन होगा पहला। तो यह बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस कर लीजिए आप, जहाँ पे यह जो कोफिशिएंट है डिफरेंट हो, राइट। हम एक दो और क्वेश्चन करेंगे, राइट, आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि x square minus four x plus one बराबर zero, then what is the value of x की power nine plus x power seven minus nine one ninety four x power five minus one ninety four x cube. देखो अच्छा क्वेश्चन है यार, बस बेसिकली आपको यहाँ पे क्या अरेंज करना है। देखो पहले हमको दिया जानकारी दिया कि x square minus four x plus one बराबर क्या है जीरो। अगर हम एक्स यहाँ से काम लें तो एक्स प्लस वन अपान में एक्स बराबर कितना हो जाएगा फोर एक्स, इसमें से और इसमें से हमने एक्स काम ले लिया, इसको इधर भेज दिया, तो यहाँ से हमको मिलेगा एक्स प्लस वन अपान में वन बाई एक्स बराबर फोर। अब इसको थोड़ा देखते हैं कि इसमें क्या हमको दिया है जानकारी और क्या हम इसमें अरेंज करके मान निकाल सकते हैं।
X power nine plus x power seven minus में वन नाइन्टी फोर एक्स की power five minus one ninety four x की पावर क्यूब। तो देखो अगर हम यहाँ से एक्स की पावर सेवन है और यहाँ पे अगर हम एक्स पावर एट कॉमन ले लें तो यहाँ पे कितना बचेगा एक्स, यहाँ पे कितना बचेगा x y, one by x. इसी तरह यहाँ से वन नाइन्टी फोर और दोनों का गैप कितना है, दो का दो का गैप हो गया तो एक आधा ले, इसका आधा करेंगे तो एक्स, एक्स बाहर ले लेते हैं तो यहाँ पे बचेगा कितना एक्स, यानी एक्स की पावर अगर हम फोर कॉमन ले लें यहाँ से भी तो यहाँ पे कितना बचेगा, यहाँ पे हो जाएगा एक्स की पावर एक्स और प्लस माइनस ले लिया ना तो बाहर आ जाएगा प्लस, यहाँ पे बचेगा एक्स। तो अब देखो इसको तो हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, यह पता चल गया कितना फोर एक्स की पावर एट कितना हो गया, फोर एक्स की power eight minus one ninety four into eight into x की पावर कितना फोर, यानी एक्स की पावर फोर और एक्स पावर एट आ गया, राइट। यह तो हो गया एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में हो गया एक्स प्लस वन अपान में एक्स, दोनों में हमने क्या एक्स प्लस वन अपान में एक्स कॉमन ले लिया, राइट। और इस एक सेकंड एक सेकंड, ये तो वैल्यू हमने लिख लिया है ना पहले से, ऐसा करते हैं इस वैल्यू नहीं लिखते हम, इसमें दोनों में से कॉमन लेते हैं, right. X plus one upon में एक्स की वैल्यू अगर हम यहाँ से कॉमन ले लें तो यह एक्स पावर एट माइनस में कितना हो गया वन नाइन फोर एक्स की पावर कितना फोर, और इसका मान तुमको पता है कितना चार, राइट। अब इसके आगे हम क्या करें, क्योंकि फिर हमको यहाँ से अगर हम एक्स पावर फोर फोर है तो यहाँ से अगर मान लो एक्स पावर सिक्स कॉमन ले लेंगे तो एक्स पावर सिक्स कॉमन ले लेंगे तो यह क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स पावर सिक्स हो जाएगा, टू हो जाएगा, minus one power ninety four हो जाएगा, यानी इसको हम यहाँ से सिंप्लीफाई नहीं कर सकते, ये तो हमको पता चल गया फोर। तो ऐसा करते हैं इसकी पावर फोर करते हैं, फिर यहाँ से मान निकालते हैं, देखते हैं एक्स स्क्वायर वन अपान में एक्स स्क्वायर ये कितना हो जाएगा सोलह, सोलह में से दो सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो कितना हो जाएगा फोर्टीन, और फिर इसका स्क्वायर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा वन अपान में एक्स पावर फोर, यह हो जाएगा one ninety six, one ninety six में से दो सब्ट्रैक्ट कर देंगे कितना हो जाएगा वन नाइन्टी फोर। अच्छा बात बन गई। देखो यहाँ से क्या कितना हो जाएगा x power eight minus one ninety four x की पावर फोर बराबर कितना हो जाएगा माइनस वन। भाई इसको इसमें गुणा कर दिया, इसका इसमें गुणा के सिंप्लीफाई कर दिया, तो यहाँ से हमको पता चल गया इसकी वैल्यू माइनस वन है, तो पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू कितना हो जाएगी माइनस फोर। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन को भी आप करिए, प्रैक्टिस करिए खूब। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है कि if two times x square plus one by x square का whole bracket close minus bracket में x minus one by x bracket close minus seven equals to zero दिया है, तो हमको बताना है कि दो के then two value of x. तो देखो यहाँ से अगर आप देख रहे हो तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि यह क्या एक क्वाड्रेटिक क्वेश्चन बनेगा, राइट। और इसीलिए क्या है एक्स के हमारे दो मान आएंगे, तो एक्स क्या क्या होंगे, दो रूट्स होंगे। लेकिन दोनों मानों को अगर इस तरह से निकालना, पूरा सिंप्लीफाई करना, ये तो वो काफ़ी टफ होगा। इससे आसान होगा कि हम क्या करें कि सीधा वैल्यू पुट कर लें। देखो मैं क्या कर रहा हूँ, एक बार मैं आपको बेसिक समझा दे रहा हूँ कि मैं यहाँ पे two minus x minus x square plus one है, का होल स्क्वायर माइनस में x minus one minus seven equals to कितना जीरो दे रखा है। अब इसको सॉल्व करना काफ़ी कठिन होगा, राइट। तो यहाँ पे x माइनस वन है और यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस है, तो इसको हम सभी को x माइनस वन के फॉर्म में अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। ये कितना हो जाएगा x माइनस वन अपान में एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस टू और ये x minus one one upon में one minus x minus seven बराबर जीरो। और चाहे तो हम इसकी जगह पे ए ले लें तो यह हो जाएगा two times a square plus four minus में a minus seven equals to zero, two a square minus में a minus three equals to zero. तो यहाँ से अगर हम इसकी इसके रूट्स निकालेंगे तो कितना हो जाएगा two a square plus three a minus two a minus three, तीन दूनी छः और जोड़ने घटाने में कितना माइनस वन हो जाए। ए कॉमन ले लेंगे तो टू ए प्लस थ्री और यहाँ से माइनस वन कॉमन ले लेंगे तो कितना हो जाएगा टू ए प्लस थ्री। तो हमारे रूट्स कितना आ गया, ए बराबर एक बराबर वन आ जाएगा, एक ए बराबर कितना हो जाएगा माइनस थ्री बाई टू। अब यह वैल्यू हमने एक्स की वैल्यू कितना रखा है वन अपान में वन माइनस एक्स बराबर ए लिया है, तो अगर एक होगा और दूसरा क्या है, एक वैल्यू यह हो सकती है, यहाँ पे एक, एक छोटी सी गलती है, देखो यहाँ पे यहाँ माइनस होगा ना, तीन दूनी छः जोड़ने घटाए माइनस तीन आया और जोड़ गुणा जोड़ने पे क्या हो माइनस आया और गुणा करने पे भी माइनस आया, तो इसको माइनस ले लेंगे, राइट। और घटाने जोड़ने में क्या माइनस आना चाहिए, तो यहाँ पे अगर माइनस ले लेंगे तो यह माइनस हो जाएगा और यह माइनस हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो माइनस वन अगर कॉमन ले लेंगे तो या प्लस वन लेंगे यहाँ पे तो यह टू ए माइनस थ्री हो जाएगा, राइट। तो ए बराबर हमको मिलेगा माइनस वन और यह प्लस वन, तो यह हो जाएगा माइनस वन। फिर अगर हमसे बोला है कि देखो अब यहाँ से फिर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा, राइट, तो यहाँ से एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा तो वह कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स होगा तो इधर आके प्लस हो जाएगा माइनस वन, ये तो जीरो। तो ये तो आप बता सकते हो कि ये कौन सा फॉर्म बन रहा है हमारा, यहाँ पे रूट डी जो है लेस देन जीरो होगा, ठीक है। क्यों, क्योंकि देखो बी स्क्वायर करेंगे वन माइनस में फोर ए सी, ठीक है, फोर ए सी करोगे नहीं ये ग्रेटर देन जीरो ही आएगा। तो यहाँ पे क्या हमारा सॉरी डी की वैल्यू कितना आ रही है जीरो आ रही है, ग्रेटर देन जीरो आ रही है। लेकिन एक चीज़ अगर आप देखो तो इसके जो रूट्स होंगे वह रेशनल होंगे, राइट, रेशनल नंबर आएगा, सॉरी इरेशनल नंबर आएगा। कैसे देखो, अगर आप इसके रूट्स निकालोगे तो माइनस बी की जगह पे माइनस वन हो जाएगा, right, plus minus under root में ये कितना जा रहा है फाइव आ रहा है, तो यह तो परफेक्ट कोई स्क्वायर बन नहीं रहा है, तो यह क्या हो जाएगा हमारा इरेशनल नंबर बन जाएगा। जबकि हमारे जो ऑप्शन में नंबर है क्या पर प्योर रेशनल नंबर है, राइट। तो इसलिए तो यह वाला तो हम लेंगे नहीं option, x minus one upon यानी माइनस वन वाली वैल्यू तो होगी नहीं, राइट। ये आप यहाँ से भी देख के बोल सकते थे कि पूरा इतना हमको चेक करने की ज़रूरत भी नहीं थी।
आप अगर इतना देखते हो तो आप डायरेक्ट बोल देते कि ऐसा कोई नंबर नहीं होगा कि जिसमें से हम फिर उसको उतना बटा घटाएं वह क्या हो माइनस वन हो। भाई अगर कोई नंबर चार है, चार का अगर एक बटा चार कर दोगे तो वो वैल्यू छोटी होगी, छोट बड़े वैल्यू में से छोटी वैल्यू घटाओगे तो हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव नंबर ही आएगा, तो ये नंबर तुम्हारा होगा नहीं। तो यानी हमारा जो एक्स इतने बराबर माइनस वन वाला है, यह पॉसिबिलिटी कट गई, तो दूसरी पॉसिबिलिटी बचती है एक्स अपान में वन अपान में एक्स बराबर कितना है थ्री बाई टू। इसको देख लेते हैं, यह कितना हो जाएगा थ्री एक्स और यह हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस में वन अपान में एक्स बराबर कितना थ्री बाई टू। इसको सॉल्व कर लेते हैं तो यह हमको मिल जाएगा कितना टू एक्स स्क्वायर माइनस में टू बराबर थ्री एक्स। इसको इधर लेके आएंगे two x square minus three x plus minus two बराबर जीरो। अब देखो यहाँ फिर हमको सॉल्व करना होगा कि जोड़ने घटाने पे कितना हो जाए, गुणा करने पे चार हो जाए, जोड़ने घटाने पे माइनस चार हो जाए, तो कितना हो जाएगा two x square minus four x right plus one x और यह कितना हो जाएगा टू बराबर जीरो। तो यहाँ से अगर दो एक्स कॉमन ले लिए तो यहाँ से हमारा बचा कितना एक्स माइनस में टू, यहाँ से वन कॉमन ले लिया तो एक्स माइनस टू, तो एक ही एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगी दो और एक ही एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगी माइनस वन बाई में टू। तो कौन सा ऑप्शन होगा दूसरा। अब देखो इतना माथा पच्ची करने से अच्छा है कि आप यहाँ पे सीधा क्या करते हैं कि केवल ऑप्शन आप गेस कर लो, और क्योंकि नंबर भी ऐसे नहीं है कि जो हम तुरंत चेक कर क्रॉस चेक कर कर सकते थे कि देखो इसमें देख लो कि क्या नंबर इसको इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, बस वही हमारा मान होगा। जैसे हम छोटे नंबर से लेते हैं, एक सेटिस्फाई करेगा, एक रख देंगे तो यह जीरो हो जाएगा, एक रख देंगे तो यह दो दो नहीं चार, तो एक तो होगा नहीं, तो यानी यह ऑप्शन कट गया, यह कट गया, यह कट गया, तो कौन सा बचा, केवल दूसरा बचा। तो इस तरह से हम एक बार क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाएं, फिर उसके रूट्स निकालें, फिर उसको नंबर रख के चेक करेंगे क्या ये नंबर सेटिस्फाई करेगा कि नहीं करेगा, नहीं करेगा तो फिर दूसरा नंबर रख के फिर उसके रूट्स निकालें। तो हमको इतना इतना सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। हम केवल डायरेक्ट क्या है ऑप्शन से कर सकते हैं। तो ये लिए आप बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको समझ लीजिए कि इस तरह के क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करेंगे, ऑप्शन से जाइए, सबसे आसान तरीका होगा, राइट। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि एक्स पावर टू ए बराबर एक्स वाई की पावर टू बी बराबर जेड की power two C not not equals to zero, और दूसरा कंडीशन दिया कि एक्स वाई एक्स स्क्वायर बराबर y z then the value of a b plus b c plus c a बराबर कितना होगा। देखो इस क्वेश्चन को करने के लिए हमने आपको सिंप्लीफिकेशन बताया था कि एक्स बराबर टू ए है, वाई बराबर टू बी है, वाई की पावर टू बी है, जेड की पावर टू सी है, तो इसकी वैल्यू क्या आप के ले लो। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, एक्स वाई जेड की मान निकाल सकते हो, या मैं एक क्वेश्चन करके बता दे रहा हूँ, उसके बाद देखो इस क्वेश्चन को अगर हम वैल्यू पुट के करें पुट करके करेंगे तो बहुत ही आसान होगा, राइट। तो एक तरीका यह होगा कि यहाँ से आप बोलोगे x बराबर क्या होगा, k की power one by two a, y की पावर क्या होगा, k की power one by two b, और z की पावर क्या होगा, z की पावर होगा k की power one by two c. और दूसरा एक हमको कंडीशन दिया y एक्स स्क्वायर बराबर में कितना वाई जेड, तो एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा k की power one by two a का होल स्क्वायर, यानी टू ए लिख सकते हो, डायरेक्ट लिखो अब बराबर में वाई वाई है के की पावर वन अपान में टू बी इंटू जेड की जगह पे वाई अपान में one by two C. Clear है? तो यहाँ से के की पावर टू ए मिला हमको, और यहाँ से देखो के की पावर कितना हो गया, टू की पावर ए टू ए, और यहाँ पे बराबर कर देंगे तो के की पावर कितना हो जाएगा, वन अपान में वन अपान में to be plus one upon में टू सी। तो यहाँ से हमको पता चला पावर दोनों की बेस दोनों का सेम है तो हम पावर इक्वेट कर सकते हैं। तो हमको पता चला टू अपान में टू ए बराबर कितना हो गया, वन अपान में to be plus one upon में टू सी। जरा इसको सिंप्लीफाई कर लो, यह हो जाएगा वन बाई ए, यहाँ पे कितना हो जाएगा बी प्लस सी अपान में कितना हो जाएगा टू बी टू सी हो जाएगा, और अपान में two B into two C हो जाएगा। तो दो दो ऊपर से कॉमन हो जाएगा तो कितना मिलेगा टू बी सी, राइट। अच्छा हमको क्या चाहिए, देखो यह हमको चाहिए A B plus B C plus C A बराबर अपान में बी सी, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई और कर लेते हैं। तो यहाँ से अगर हम इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो यह टू बी सी बराबर कितना मिला हमको, A B plus B C, ठीक है। अब इस वैल्यू को अगर हम यहाँ पे चाहें तो पुट कर सकते हैं, तो कितना हो जाएगा देखो A B plus A B plus क्या है, ए बी प्लस ए सी होगा, राइट, वही मैं A B plus A C की जगह पे हम रख सकते हैं टू बी सी और प्लस बी सी अपान में नीचे कितना टू टाइम्स बी सी, तो बी सी से सॉरी वन बी सी तो कट जाएगा, बी सी बी सी कट जाएगा तो कितना मिलेगा हमको थ्री मिलेगा। तो इसका आंसर कितना होगा तीन। देखो यह बिल्कुल ट्रेडिशनल मेथड हुआ, लेकिन इससे अप्रोच ना करके देखो हम एक आपको तरीका बताते हैं कि आप यहाँ पे वैल्यू थोड़ा सा अगर पुट कर सको या आप कुछ नंबर सोच सको तो वह बहुत ही आसान हो जाएगा इस क्वेश्चन को। देखो हमको क्या करना है कि इसमें कि x बराबर एक्स स्क्वायर बराबर वाई स्क्वायर हमको z की वैल्यू दे रखा है, एक्स स्क्वायर बराबर वाई जेड दे रखा है। हम कहते हैं कि एक्स वाई बराबर जेड हम तीनों को बराबर मान लेते हैं, ठीक है। तो अगर एक्स बराबर वाई बराबर जेड रख दोगे तो यह भी वैल्यू कितना हो जाएगी, एक्स स्क्वायर के बराबर हो जाएगी। और अगर सभी वैल्यू बराबर है, एक्स बराबर वाई बराबर तो जेड है, तो हमें चाहे इसको इस तरह से लिख सकते हैं, एक्स की पावर टू है तो इसको भी लिख सकते हैं एक्स पावर टू बी, इसको भी लिख सकते हैं एक्स पावर टू सी। तो सभी का बेस बराबर, तो आप कहोगे टू ए बराबर टू बी बराबर में टू सी, सभी बराबर हैं। या हमको ए बी बराबर बराबर सी, तो सभी बराबर हैं, तो ऊपर में रख दोगे तो क्या हो जाएगा, ऊपर में करोगे तो हो जाएगा A square plus A square plus A square, हम सभी ए को टर्म में रख देते हैं, नीचे भी बना लेते हैं ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर वाला टर्म कट जाएगा तो हमको कितना मिलेगा आंसर तीन। तो यह अप्रोच ज़्यादा आसान होगी इस क्वेश्चन को करने का, ठीक है, कि हम सीधा वैल्यू पुट करें। तो आगे देखते हैं, अच्छा क्वेश्चन है यह। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि थ्री की पावर ए दिया है, ट्वेंटी सेवन की पावर बी, तो इसको थ्री की पावर में बना देंगे तो यह थ्री पी हो जाएगा, और इसको तीन की पावर में बनाएंगे तो थ्री की पावर फोर सी हो जाएगा। तो तीन अगर बेस हमारा सेम हो जाएगा तो यह ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी हो गया, राइट। और हमको दिया ए बी सी बराबर कितना वन फोर्टी फोर, यानी तीनों का जो, यानी अगर हम ए बी सी का रेशियो निकालें यहाँ से, ए बी और सी का रेशियो निकालेंगे देखो कितना हो जाएगा, तो ए बी सी का रेशियो अगर आप निकालते हो तो पता है कि यह रिवर्स हो जाता है one by one, one by three, one by four. तो बारह अगर एलसीएम होगा तो यह बारह हो जाएगा, यह चार हो जाएगा और यह हो जाएगा तीन। तो यह बारह चार तीन हो जाएगा और हमको पता है कि इसकी वैल्यू कितना एक सौ चौवालीस के बराबर दिया हुआ है। तो इनका मल्टीप्लाई कर लो, बारह एक्स या बारह गुणे चार गुणे तीन गुणे एक्स क्यूब, अगर हम मान लेते हैं सभी एक्स बराबर है तो यह नंबर कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर। तो चार तीन बारह, चार तीन बारह कट जाएगा, तो यानी एक्स की वैल्यू हमको मिल गई वन। तो यानी इस इनके एक्चुअल नंबर ए बी सी के क्या हो गए बारह चार तीन। अगर ऐसा नहीं करते हैं, नहीं हमको निकालना ही पड़ता है, क्यों? क्योंकि अगर मान लो यहाँ पे भी बी आई आई ए होता, कुछ होता तो एक्स एक्स कट जाता, तो फिर हमको एक्स की कोई मान निकालने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन यहाँ पे एक्स निकालना पड़ेगा। तो कितना हो जाएगा बारह वन अपान में ट्वेल्व प्लस वन अपान में एट प्लस वन अपान में फिफ्टीन, राइट। इसको सॉल्व कर लो, या हमने झूठे इसको मल्टीप्लाई कर दिया, राइट। हमको मल्टीप्लाई नहीं करना चाहिए या नहीं करना ही पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे कितना हो जाएगा बारह आठ और पंद्रह, एक सौ बीस ले लें, राइट, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस हो जाएगा। तो दस पंद्रह आठ एक सौ बीस, एक सौ बीस से एक सौ बीस कट जाएगा तो यह जाएगा दस, ऊपर कितना हो जाएगा पच्चीस और आठ, थर्टी थ्री डिवाइड बाई टेन। कौन सा आंसर होगा? दूसरा। अच्छा क्वेश्चन है ये अभी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है और हमको यहाँ से बताना है कि इसके बराबर दिया है कि टू के है और के का मान हमको बताना है, राइट। तो शायद इस क्वेश्चन को हमने सिंप्लीफिकेशन में कर लिया है क्या, क्योंकि यहाँ पे बस क्या पावर इक्वेट बराबर करना है, ठीक है, देख लेते हैं। देखो एक्स की पावर क्या है एल, और यहाँ पे एक्स की पावर नीचे क्या है माइनस एम है, ऊपर जाएगा तो प्लस एम हो जाएगा, और यहाँ पे पावर क्या है L square plus M square minus L M into, यहाँ पे एक्स की पावर एम और ऊपर जाएगा तो एन हो जाएगा, और यह हो जाएगा M square plus N square minus M N. देखो एक तरीका यह था, एक तरीका यह था कि हम इसका पहले एल में गुणा कर लेते हैं और फिर इसी तरह नीचे में एम का गुणा करके फिर ऊपर जाके ऐड कर लें, या हम डायरेक्ट यहाँ से मल्टीप्लाई कर लें। और तीसरा एक्सप्रेशन दिया है एक्स की पावर एन प्लस एल का पावर में N square plus L square minus L L N L, अब बराबर में एक्स पावर टू के दिया। तो यानी हमको यहाँ से क्या है एक्स की पावर सब में सॉल्व करना होगा, मल्टीप्लाई करने के बाद क्या होगा उनको ऐड करने के बाद फिर जो आएगा उसको टू के, यानी एक्स यहाँ भी बेस होगा यहाँ पे भी बेस एक्स है, उसको इक्वेट कर देना है तो हमको के का मान निकल जाएगा, राइट। देखो एक तरीका बिल्कुल ट्रेडिशनल है कि हम इसको इसमें मल्टीप्लाई करें और सबको जोड़ लें। दूसरा तरीका यह हो सकता है, यहाँ पे थोड़ा सा हम चला के दिखाएं कि यल बराबर यम मान लें और इसके बराबर हम मान लेते हैं एक मान लेते हैं, तो कोई हम वायलेशन नहीं कर रहे हैं। देखो अगर वन रख देंगे, एक्स पावर माइनस वन रख देंगे तो ऐसा नहीं कि ये इनफाइनाइट हो जा रहा है।
तो जो हमारा एक्सप्रेशन है उस, उसी के बाउंडेशन में हम कर रहे हैं। हमने बोला कि एल बराबर एम बराबर वन रख देते हैं। तो देखो इससे हमको आसानी क्या होगी कि जैसे यह भी वन हो जाएगा, यह भी वन हो जाएगा, यह भी वन हो जाएगा, यह वन वन कट जाएगा तो यहाँ पे वन बचेगा, तो यानी अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसी तरह वन रख दोगे तो यह यह वाला पार्ट कट जाएगा, यहाँ वन बचेगा और यह क्या हो जाएगा, यह भी एक्स स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे यह कट जाएगा और यहाँ पे वन बचेगा और यह कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। यानी हमको मिला कितना, two plus two plus two six, अब बराबर में एक्स पावर कितना हो गया, टू के। तो के बराबर हमको कितना मिल गया, तीन, के बराबर तीन मिल गया। और हमसे पूछा के का मान क्या होगा, तो भाई हम वन वन रख दें, देखो यहाँ पे one plus one plus one रख देंगे तो यह तीन हमारा सेटिस्फाई कर जाएगा। और इसमें देखो नहीं होगा, इसमें भी नहीं होगा, इसमें भी नहीं होगा। तो ये सबसे अच्छा तरीका था इसको, इस क्वेश्चन को करने का, ठीक है, सबसे बेहतरीन अप्रोच है। अब बाकी एक तरीका है कि आप इसको इसमें पूरा मल्टीप्लाई कर लीजिए तीनों को, फिर सभी तीनों को जोड़ लीजिए, राइट। फिर जोड़ने के बाद जो आएगा उसके बराबर एक्स पावर टू के है, वहाँ से टू के बराबर उसको हम इक्वेट कर देंगे। तो मुझे लगता है कि सबसे अच्छा तरीका है। देखो इन सभी को पूरा जो इन सभी को गुणा करोगे, मल्टीप्लाई करोगे तो हम यही आएगा आपके एल के power cube plus M cube plus N cube, अब बराबर यहाँ पे क्या हुआ, एक्स की पावर, एक्स की पावर टू के, तो टू के बराबर यहाँ पे हो सकता है यह टू टाइम्स आएगा, तो के की वैल्यू निकालेंगे तो दो से दो कट जाएगा, तो के की वैल्यू इतना आ जाएगी, राइट। तो अच्छा क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दिया कि ए प्लस बी बराबर ए एक, सी प्लस डी बराबर एक, ए माइनस बी बराबर D by C, then the value of C square minus D square क्या होगा, राइट। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन। अगर यहाँ पे आप सोच रहे हो कि वैल्यू पुट करके निकालेंगे तो नहीं निकाल सकते हो। जैसे अगर मान लो हम ए की जगह पे वन ले लें, बी की जगह पे जीरो और एक सी की जगह पे वन और यहाँ पे डी की जगह पे जीरो ले लेते हैं, ये एक एक आ जाएगा। लेकिन यहाँ देखो, यहाँ पे एक हो जाएगा, यह जीरो हो जाएगा और यह जीरो होगा तो पूरा एक्सप्रेशन जीरो हो जाएगा, तो वन बराबर जीरो आ जाएगा, तो ये तो गलत हो जाएगा। उसी तरह से चाहे अगर मैं एक को दो ले लें, एक को माइनस वन ले लें, इसको टू ले लें, इसको माइनस वन ले लें, तो यहाँ तो वन आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे two minus one plus three हो जाएगा, यहाँ पे टू बाई माइनस वन हो जाएगा, यानी माइनस टू आ जाएगा। तो इस तरह से कोई नंबर हम जल्दी एज्यूम नहीं कर पाएंगे, राइट। तो इसको ठीक है, ट्राई करते हैं। देखो हमको दिया है कि डी बाई सी बराबर कितना दे रखा है, ए माइनस बी, और हमको जानकारी दिया ए प्लस बी बराबर कितना वन, और जानकारी दिया सी प्लस डी बराबर सी प्लस डी बराबर वन। तो अगर एक चीज़ आप देख रहे हो तो यहाँ पे आपको एक चीज़ समझ में आएगा कि ए प्लस बी की वैल्यू हमको मिला पता है और सी प्लस डी की वैल्यू पता है। तो यानी अगर हम यहाँ पे कंपोनेंडो अगर अप्लाई करें तो देखो सी प्लस डी का एक फैक्टर बनेगा, राइट। सी प्लस डी का फैक्टर बनेगा तो वहाँ से हमको ज़रूर कुछ ना कुछ मदद मिलेगी। और यहाँ पे ए प्लस बी वाला भी फॉर्म है, ठीक है, फैक्टर है। तो अगर हम इसको मान लो बटा अगर इस तरह से लिखें C by D by C A minus B upon में वन करें, अब अगर इसमें एक बार कंपोनेंडो अप्लाई करें तो ये क्या हो जाएगा सी प्लस डी अपान में सी, और यह कितना A minus B plus one. तो कोई फ़ायदा हमको यहाँ पे बहुत विशेष कोई फ़ायदा हमको नहीं मिल रहा है, क्योंकि अगर हम ए प्लस बी के फॉर्म में जब तक नहीं बनाएंगे तब तक हमारा आंसर नहीं मैच करेगा, राइट।
तो इस तरह से करने पे हमको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। लेकिन एक काम हम ज़रूर कर सकते हैं, क्या कि अगर एक की एक जो है ए प्लस बी का मान वन है तो यहाँ पे हम रख सकते हैं ए प्लस बी। अब अगर अप्लाई करें तो फिर हमको फ़ायदा होगा। देखो ए प्लस बी, अब कंपोनेंडो अगर डिविडेंडो अगर हम लगाएं तो यह ऊपर हो जाएगा सी प्लस डी अपान में सी माइनस डी। ठीक है, हमको C minus C minus D के टर्म में चाहिए तो हम सी माइनस डी के टर्म में निकाल रहे हैं। तो सी माइनस डी तो फिर ये उल्टा करना पड़ेगा ना, फिर रिवर्स हो जाएगा क्योंकि ऊपर वाले को हम ऐड करते हैं। ठीक है, देखो अगर ए बाई बी होगा तो जब कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाई करोगे तो ए प्लस बी होगा और ए माइनस बी होगा, और अगर बी माइनस ए हो, बी बाई ए होगा तो यह बी प्लस ए होगा और बी माइनस ए होगा। तो अगर इस तरह से हम करेंगे तो डी प्लस सी अपान में डी माइनस सी आएगा, राइट, और हमको चाहिए सी माइनस डी। तो इसको ऐसा करते हैं हम रिवर्स कर देते हैं। ठीक, अच्छा क्वेश्चन है। देखो ये छोटी छोटी चीज़ें यहाँ पे गलती हो सकती है अगर केयरफुल नहीं रहे तो। सी बाई डी कर देंगे तो वन अपान में, तो वन की वैल्यू हमने बोला कि ए प्लस बी रख दें, यहाँ से कर देंगे ए माइनस बी। अब इसको कर देंगे तो C plus D C minus में डी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, एक बार इसको ऐड करेंगे तो टू टाइम्स ए हो जाएगा और नीचे एक बार सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, टू टाइम्स बी हो जाएगा, तो ए अपान में बी मिल जाएगा। क्लियर यहाँ तक? तो सी प्लस डी की की वैल्यू भी हमको दे रखा है कितना, वन, राइट। तो सी प्लस डी की वैल्यू वन है तो हमको पता चला यहाँ से जो सी माइनस डी की वैल्यू मिली वो है कितना हो गया, बी बाई ए। और C plus D into C minus D अगर हम कर दें, यह क्या हो जाएगा, C square minus D square. C plus D की वैल्यू पता चल गई वन, सी माइनस डी की वैल्यू वन हो गई और C minus C plus D की वैल्यू वन दे रखा है क्वेश्चन में, तो यह आंसर कितना आ गया, बी बाई वन। कौन सा ऑप्शन है, दूसरा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है यह, ठीक है, इसका ऑप्शन दूसरा होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक्स बराबर दिया है कि फोर ए बी अपान में ए प्लस बी और ए और बी इक्वल नहीं है, तो दी वैल्यू आप हमको इसे एक्सप्रेशन का बताना है। तो एक तरीका यह है कि ए की वैल्यू वन ले लो, बी की वैल्यू टू ले लो, तो एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगी, एक्स अपान में फोर टाइम्स यह आठ हो जाएगा, ऊपर नीचे बचेगा तीन। इस वैल्यू को इसमें रखेंगे और फिर वन एक एक की वैल्यू और बी की जगह पे जो भी उसकी वैल्यू रख लें, देखते हैं ये आठ बटा तीन हो जाएगा, यह टू हो जाएगा, यह हो जाएगा आठ बटा तीन माइनस में दो हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा आठ बटा तीन प्लस फोर, ये आठ बटा तीन माइनस में फोर। अगर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यह तीन दूनी छः, छः आठ चौदह, चौदह बटा में तीन, और यह कितना हो जाएगा तीन दूनी छः, दो हो जाएगा, तीन तीन कट जाएगा, प्लस यह हो जाएगा कितना बारह, बारह आठ बीस, यह कितना हो जाएगा बारह, बारह में से आठ गया तो चार। क्लियर है? तो बारह में से आठ जाएगा चार, और यहाँ पे अगर दो आ गया तो इसको दो कर देंगे ट्वेंटी एट हो जाएगा, ट्वेंटी एट में आठ बटा चार यानी कितना हो जाएगा फोर। फोर कौन सा ऑप्शन में हमारा होगा, एक की वैल्यू दो होगी तो यह नहीं होगा, यह भी नहीं होगा, यह भी नहीं होगा, यह हो जाएगा हमारा आंसर तीसरा। ठीक है, two into two into one कितना आ जाएगा आंसर फोर। ठीक है, हमने बोला कि भाई देखो ए की जगह पर वन रख लो, बी की जगह वन रख लो, हमने नंबर रख लिया तो यह हो गया चौदह बटा दो या बीस बटा चार आ गया। यहाँ से हमने एलसीएम ले लिया तो यह हो गया आठ बटा चार, तो इसको डिवाइड किया तो दो, अच्छा दो आ जाएगा, सॉरी यह दो हो गया तो कौन सा ऑप्शन हो गया, चौथा, तो चार आ गया। यह एक तरीका है कि आप वैल्यू पुट करके रख लो, ठीक है। लेकिन मैं आपको इसको तरीका बता देता हूँ कि इसको अप्रोच कैसे करते हैं, ट्रेडिशनल अप्रोच क्या होगा। एक तरीका तो आप वैल्यू पुट करके निकाल लोगे, राइट। तो ट्रेडिशनल अप्रोच से देखो, क्योंकि इस तरह के जब भी क्वेश्चन आए, हो सकता है कभी कभी इस तरह से क्वेश्चन आ जाए और वहाँ पे नंबर रखने पे हमको काम ना बने, ठीक है। तब देखो क्या करोगे, तो x बराबर दिया फोर ए बी अपान में कितना, ए प्लस बी। और देखो जो क्वेश्चन में दिया है यहाँ पे आप यहाँ से देखो मदद लो, यहाँ पे x प्लस टू ए बन रहा है, यहाँ पे x प्लस टू बी बन रहा है, यहाँ पे x प्लस टू ए और x माइनस टू बी बन रहा है, राइट। तो यहाँ से अगर हम मदद लेंगे तो हमको ये समझ में आएगा कि जब भी इस तरह का एक्सप्रेशन आ रहा है तो आप दिमाग लगाए करो क्या कंपोनेंडो डिविडेंडो डिविडेंडो का केस है। देखो अगर फोर ए बी को two A into two B में ब्रेक कर लो और इसको एक एक्स ए बाई बी बना तो है ही दिया है। देखो इसका क्या फ़ायदा होगा, अगर हम एक्स अपान में टू ए लिख लें तो ये हमको मिल जाएगा टू बी अपान में ए प्लस बी, राइट। और एक फैक्टर बना सकते हैं चाहे एक्स अपान में टू बी, तो क्या हो जाएगा टू ए अपान में एक्स प्लस बी। अब देखो जरा इसका फ़ायदा क्या होगा, अब यहाँ पे कंपोनेंडो और डिविडेंडो अप्लाई करते हैं तो ये तो हो जाएगा x plus two A upon में कितना हो जाएगा एक्स माइनस टू ए। इस तरह यहाँ पे अप्लाई करोगे तो x plus two B upon में एक्स माइनस टू बी हो जाएगा, और यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा two A plus A plus B यानी three B plus A, two B minus A minus B तो बी माइनस ए हो जाएगा। यहाँ पे देखो थ्री ए प्लस बी और नीचे क्या हो जाएगा ए माइनस में बी, क्लियर है, ए माइनस में बी। अब देखो बी माइनस ए और यहाँ पे ए माइनस बी आ गया, इन दोनों का नंबर को जोड़ दो तो three B plus A upon में बी माइनस ए, इसको अगर बी माइनस ए के फॉर्म में बनाना चाहें तो माइनस बाहर कर लेंगे तो यह कितना हो three A plus B upon में बी माइनस ए हो जाएगा। तो नीचे सब कॉमन हो जाएगा तो ऊपर क्या हो जाएगा, ऊपर कट जाएगा, तो ऊपर हमको मिलेगा two B minus two A upon में बी माइनस ए, तो B minus A B minus common हो गया, तो यहाँ से कितना आ गया आंसर दो। तो यह इस तरह के जब भी एक्सप्रेशन आए तो आप ध्यान से देखो जो हमको गिवन है और जो हमसे पूछा जा रहा है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है, वहाँ पे अगर आप नज़र डालोगे तब फिर एक आपको आइडिया लगेगा कि यहाँ पे क्या केस बन रहा है कंपोनेंट और डिविडेंड का या, या उस तरह से, ठीक है। और अगर आप इसको नहीं सोच पा रहे हो तो हमारे साथ पास तो एक ऑप्शन रख वैल्यू पुट करके तो ब्रह्मास्त्र हमारे पास ही है। तो हम क्वेश्चन जब एग्जाम में करेंगे तो अगर वैल्यू पुट हो रही है तो वैल्यू पुट करके ही करेंगे, क्योंकि वह सबसे फास्ट मेथड होगा, ठीक है। यह अप्रोच तो जब आप रूम पे प्रैक्टिस कर रहे हो, जब चीज़ें सीख रहे हो तो आप हर तरीके जानते रहो, वेल इक्विप्ड रहो सब वे से, ठीक है। सभी तरीके आपको आने चाहिए। फिर उसके बाद हम डिसाइड करेंगे क्या हमको अप्लाई करना है, जो हमको फास्ट आंसर देगा वही हम अप्लाई करेंगे, राइट। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन है कि इफ़ एक्स बराबर टू रूट सिक्स अपान में three root three plus root two then what is the value of x plus root two, इतना बटा इतना। देखो अगर आपने देखा तो आपको तुरंत समझ में आ जाना चाहिए कि देखो यहाँ पे रूट सिक्स बन रहा वाला बन रहा है प्रॉब्लम, यानी two into root three into root two, ठीक है। यहाँ पे देखो रूट टू आ रहा है, यहाँ पे रूट थ्री आ रहा है, राइट, यहाँ पे रूट थ्री, यहाँ पे रूट टू। तो एक हमको यहाँ पे आइडिया लग गया कि यह कंपोनेंडो डिविडेंडो का केस बनेगा। तो देखो इसको हमने बोला कि इसको लिख लो two times root three times root two divide by कितना हो जाएगा रूट थ्री, यह कितना हो जाएगा देखो x into root two into root three upon में कितना root three plus root two. तो एक बार हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे प्लस रूट टू है ना, तो एक बार हम रूट टू इधर लेते आएंगे, तो यह बचेगा टू रूट थ्री अपान में root three plus root two, right. और दूसरा हो जाएगा एक्स अपान में रूट थ्री, यह हो जाएगा two times root two upon में root three plus root two. तो अब एक बार कंपोनेंडो डिविडेंडो इसमें अप्लाई करो तो ये नंबर हो जाएगा कितना, देखो मैं अब डायरेक्ट लिखूंगा टू रूट थ्री है तो यह कितना हो जाएगा three root three plus root two, और जब घटाओगे ऊपर से टू रूट थ्री है तो यह रूट थ्री कट जाएगा और माइनस में रूट टू मिलेगा। इसी तरह यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हो जाएगा three root two plus root three, और नीचे जब घटाएंगे तो यह हो जाएगा रूट टू, ठीक है, और माइनस में कितना हो जाएगा रूट थ्री। इन दोनों नंबर को जोड़ दो तो यह three root three plus root two upon में root three minus root two, और यहाँ पे टू रूट थ्री माइनस है ना तो माइनस कॉमन ले लो बाहर, तो यह हो जाएगा root three root three root two root three divide by root three minus में रूट टू। अब ऊपर देखो, ऊपर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ऊपर यह वाला पॉजिटिव आएगा, थ्री रूट थ्री में से रूट थ्री जाएगा तो टू रूट थ्री, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे मिलेगा हमको टू रूट टू अपान में नीचे मिलेगा रूट थ्री माइनस में रूट थ्री, तो यहाँ पे इसको कॉमन ले लेंगे तो यह कितना आंसर आ जाएगा दो, यानी सेम वही पुराना जो हम पिछला हमारा क्वेश्चन था उसी पैटर्न पे था, बिल्कुल सारी चीज़ें वही अप्लाई हो रही थी, तो हमारा आंसर भी वही आया कितना दो, ठीक है। आगे बढ़ें और देखिए जैसे यही क्वेश्चन था, अब यहाँ पे हम वैल्यू कैसे पुट करेंगे, इसमें क्या वैल्यू पुट कर सकते हैं, राइट। तो यानी हमको यहाँ पे क्या है अप्रोच पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। तो हमने देखा यहाँ पे हम वैल्यू पुट करके कुछ हमको फ़ायदा नहीं होगा, तो यानी अगर आपको अप्रोच नहीं पता होती, अगर केवल आपको वैल्यू मेथड पुट करना आता तो इस क्वेश्चन को आप नहीं कर पाते, राइट। तो आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि if x and y are real numbers then least possible value of, एक एक्सप्रेशन को दिया है कि four times x minus two का whole square plus y minus three का whole square minus two times x minus three का होल स्क्वायर का मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो देखो मिनिमम वैल्यू इसकी क्या होगी, मैंने कई बार बता दिया कि अगर हमको स्क्वायर के फॉर्म में मिल रहा है तो इसकी मिनिमम वैल्यू या तो जीरो होगी या तो जीरो से बड़ी होगी, नेगेटिव तो होगा नहीं।
तो यानी इसकी मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है, यह जीरो हो जाए, यह भी जीरो हो और यह भी जीरो हो। सबसे मिनिमम वैल्यू यही होगी कि यह क्या हो कि यह जीरो हो सकते हैं, जीरो से छोटा नहीं हो सकता। तो यानी अगर यह जीरो होगा तो एक्स माइनस टू बराबर जीरो या वाई माइनस थ्री बराबर जीरो और एक्स माइनस थ्री बराबर क्या जीरो, राइट। अब यहाँ आपके लिए एक जो दुविधा होगी यह कि अब यहाँ पे हम x बराबर दो रख के इस इक्वेशन का मिनिमम वैल्यू निकालें कि y बराबर तीन रखें कि x बराबर तीन रखें, राइट। तो किस, देखो हमारे पास दो वेरिएबल्स हैं, x और y है, और x के हमारे पास दो मान हैं, तो y में तो डाउट नहीं होगा कि y की वैल्यू तो हम तीन ही रखेंगे। अब x में दो रखेंगे या तीन रखेंगे, देखो यह आपको डिसाइड करना है कि अगर दो रख देते हो तो यह वैल्यू क्या हो जाएगी, पूरी जीरो हो जाएगी, तीन रखोगे तो यह जीरो हो जाएगा, और यह वैल्यू क्या हो जाएगी, यह वैल्यू हमारी नेगेटिव आ जाएगी, दो आ जाएगी। और लेकिन अगर तीन रखते हो तो यह जीरो हो जाता है, यह जीरो हो जाता है, लेकिन यह आ जाएगी प्लस फोर आ जाएगी वैल्यू इसकी, राइट। तो प्लस फोर आ जाएगी तो हमको मिनिमम वैल्यू चाहिए। देखो अगर हम हम बात कर रहे हैं कि ये फोर एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर है प्लस वाई माइनस थ्री का होल स्क्वायर है minus two times x minus three का होल स्क्वायर है। तो अगर मान लो आप रखते हो कि एक्स बराबर तीन और वाई बराबर तीन रख देते हो तो देखो क्या होगा, यह तो जीरो हो जाएगा, यह भी जीरो हो जाएगा, यह कितना हो जाएगा फोर, और टू थ्री में से टू जाएगा तो वन, यानी यह चार आ जाएगा। अब जरा एक्स बराबर दो रखो, वाई बराबर तीन रखो, देखो क्या होगा, यह जीरो हो जाएगा, यह जीरो हो जाएगा, और यह कितना मिलेगा टू, दो में से तीन जाएगा माइनस वन, माइनस वन का होल स्क्वायर माइनस हो जाएगा, तो यह कितना मिलेगा माइनस टू। तो मिनिमम वैल्यू हमको किस पे मिल रही है, दो पे रखने पे, तो इसकी मिनिमम वैल्यू कितना होगी माइनस दो। और देखो इसमें क्वेश्चन में गलत है, इसमें आंसर जो आएगा, ठीक है, वह इसका आंसर आएगा माइनस टू, कितना होगा माइनस टू, राइट। तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, तो इसका आंसर देख लीजिए माइनस टू होगा। अच्छा क्वेश्चन है यह कि यहाँ पे हमको बस ये डिसाइड करना था कि ये तो हमको पता था कि इसकी वैल्यू मिनिमम तभी होगी जब इसकी मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है कि यह जीरो हो जाए या जीरो हो जाए, क्योंकि जीरो से कम तो होगा ही नहीं, राइट। ये स्क्वायर है तो या तो जीरो होगा या तो जीरो हमेशा बड़ा वैल्यू देगा, और अगर यह जीरो होंगे तो इनके लिए क्या होगा, एक्स बराबर दो होगा, वाई बराबर तीन होगा, एक्स बराबर तीन होगा। फिर हम इनको इंडिविजुअल रख के निकाल लेंगे वैल्यू, राइट। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है कि if A plus B plus C बराबर कितना दे रखा है नाइन, तो हमसे पूछा जा रहा है कि, और यहाँ पे ए बी सी क्या है, रियल नंबर्स हैं, तो हमको बता रहा है कि पूछना है, पूछा जा रहा है कि A square plus B square plus C square की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, A square plus B square plus C square की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, राइट। देखो मैंने आपको एक तरीका बताया था कि अगर A plus B plus C बराबर मान लो जैसे इसी कंडीशन में ना होता और पूछ देता कि ए बी सी की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, तो क्या होता था, हमने बताया था कि ए बराबर बी बराबर सी पे यह वैल्यू मैक्सिमम होगी, यानी सबको तीन ले लोगे तो यह वैल्यू कितना हो जाएगी, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस मैक्सिमम होगी। और अगर ए बी सी बराबर तीन सत्ताईस दिया है तो हमसे पूछा जाए A plus B plus C की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे हमको मैक्सिमम, अगर इसमें मिनिमम पूछा जाए तो यह क्या होगा, उसमें भी हमने बताया था कि ये तीनों बराबर हो जाए, तीन तीन तीन, तो यह वैल्यू कितना हो जाएगी, नौ हो जाएगी, राइट। तो जो हमने वहाँ पे सीखा था यह थोड़ा सा उससे डिफरेंट है, अब इसको थोड़ा समझ लो कि देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कि अगर a plus B plus C बराबर नाइन है, अगर हम ए बराबर बी बराबर सी बराबर ले लें, तीन ले लें, अल्टीमेटली हमको क्या पे यहाँ पे एडिशन कर रहा है, एडिशन करना है, और एडिशन में अगर हम जानते हैं कि वैल्यू इक्वल लेते हैं तो क्या होता है, मिनिमम मिलता है, राइट। तो अगर देखो यहाँ पे तीन ले लोगे तो ये नौ प्लस नौ प्लस नौ, ये कितना मिलेगा, ट्वेंटी सेवन, ये इसकी मिनिमम वैल्यू होगी, राइट। तो इसको आप नोट कर सकते हो चाहो तो, ठीक है, इसको आप नोट डाउन कर लेना कि अगर हमको इस तरह की कंडीशन दे रखी है कि A plus B plus C dot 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 कुछ तक दिया है नंबर, ठीक है, और अगर हमसे पूछा जाए कि A square plus B square plus C square इस तरह से इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी, तो आप जान लेना कि ए बराबर बी बराबर सी बराबर डी, इस तरह से अगर हम करें यह वैल्यू अगर हमको मिल जाती है तो यह वैल्यू क्या होगी, मिनिमम मिनिमम होगी, राइट। आगे बढ़ें, और इसके अलावा आप कुछ भी नंबर लोगे, जैसे हम करें कि मान लो बी ए बराबर बी बराबर जीरो ले लो, सी बराबर कितना नौ ले लो, तो ज़रा आप देखो नौ का स्क्वायर करोगे तो इक्यासी हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो इसी तरह से आप आप कुछ भी नंबर लेना चाहो, अगर आप खुद अगर करना चाहो तो कुछ तीन चार नंबर लेके चेक कर लो, तो जो सबसे छोटा नंबर आएगा पॉसिबल, इसका लीस्ट पॉसिबल नंबर होगा, वही क्या होगा, ट्वेंटी सेवन ही होगा। और वह कब होगा, जब ए बराबर बी बराबर सी हो, यानी तीनों इक्वल हो, राइट। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक तरह से आपको यहाँ पे क्या एक कॉन्सेप्ट सीखने को मिला, ठीक है, कि जब भी हमको A plus B plus C के फॉर्म में अगर इस तरह से मिले और A square B square C square पूछा जा रहा है तो यह कब छोटा होगा, जब यह तीनों क्या हो बराबर हो, राइट। तो जितनी क्वांटिटी हो यानी सभी क्या हो बराबर हो आपस में। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन हमसे, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि if A square A root में टू प्लस रूट थ्री बराबर इतना बराबर बी बराबर टू माइनस रूट थ्री बराबर वन, तो हमसे पूछा जा रहा है कि बताओ वन अपान में A square plus one, one upon में बी स्क्वायर प्लस वन की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। देखो ए बराबर हमको दिया है, अगर यहाँ से हम कहें ए बराबर क्या हो जाएगा वन अपान में टू टाइम्स रूट थ्री, ए बराबर क्या हो जाएगा वन अपान में टू प्लस रूट थ्री। जरा इसको सिंप्लीफाई कर लो, ऊपर नीचे क्या है टू माइनस रूट थ्री से गुणा कर लेंगे तो ऊपर आ जाएगा two root minus root three आ जाएगा और नीचे कितना हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री, तो चार और तीन तो एक हो जाएगा। तो बी की वैल्यू, बी की वैल्यू कितना है वन अपान में टू माइनस रूट थ्री है। तो एक तरह से देखोगे तो आप ए और बी क्या एक दूसरे के कॉन्जुगेट पेयर है, राइट, रैशनलाइज फैक्टर वाला है। तो बी कितना आ जाएगा टू प्लस रूट थ्री आ जाएगा। अब हमसे बोला कि वन अपान में ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर कर लो, जरा इसका स्क्वायर कर लो और इसका भी बी स्क्वायर भी कर लो, तो देखो कितना मिलेगा दो दूनी चार तीन सात और सात माइनस दो दूनी चार रूट थ्री, यहाँ पे कितना हो जाएगा सात प्लस फोर रूट थ्री, ठीक है, सात प्लस फोर रूट थ्री। अब इनको ऐड कर लेते हैं, कितना हो जाएगा वन अपान में सात और एक ऐड है हो रहा है तो यह हो जाएगा आठ माइनस में फोर रूट थ्री और यहाँ पे कितना हो जाएगा आठ प्लस में फोर रूट थ्री, क्लियर है यहाँ तक? अब इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, आठ आठ सोलह ऊपर ऐड हो जाएगा, फोर रूट थ्री वाला फैक्टर कट जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा आठ अट्ठे चौंसठ माइनस में चार चौका सोलह तिया अड़तालीस, तो कितना हो जाएगा चौंसठ बटा में सोलह बटा में सोलह हो जाएगा, तो कितना आंसर आ जाएगा एक। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो इसमें क्या है कि हमने बहुत सारा स्टेप स्किप किया। हमको पहले बात पता थी कि यह रैशनलाइज फैक्टर है, तो या हम इसको बोल सकते हैं कि यह सिमेट्री है प्लस यहाँ पे बस माइनस है, तो यह हम देख के बता सकते हैं कि अगर टू माइनस रूट थ्री आएगा तो दूसरा कितना आएगा, टू प्लस रूट थ्री आएगा। फिर इसका स्क्वायर कर लिया। तो कभी कभी हमको क्या होता है कि अलजेब्रा में सिमेट्री बहुत मिलती है, अब बस आपको पहचानने आना चाहिए, राइट। तो अब एक एक करके हम सभी का निकालेंगे नहीं, यानी हम यहाँ पे क्या करते हैं स्टेप स्किप कर रहे हैं, राइट, जिससे हमारा क्या हो टाइम बचे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है कि हमको दिया कि A plus B plus C plus D बराबर कितना वन, तो हमसे पूछा रहा है पूछा जा रहा है कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी। तो मैक्सिमम वैल्यू के लिए क्या होना चाहिए भाई, एडिशन अगर इतना है तो मिनिमम, यानी यह सभी क्या हो जाए बराबर हो जाए, और कितना हो जाए वन बाई फोर हो जाए, तभी one by four one by four one by four चार टाइम्स करेंगे तो एक आ जाएगा। तो हमसे पूछा जा रहा है वन प्लस ए, तो वन बाई फोर कर लो, यह कितना हो जाएगा one plus one by four, यह कितना हो जाएगा one plus one by four, यह one plus one by four, यह क्या होगा इसका मैक्सिमम वैल्यू आएगा। अगर सभी ए बी सी सभी क्या हो बराबर हो तो इस एक्सप्रेशन का क्या होगा मैक्सिमम वैल्यू। ये नोट कर लो, अच्छा क्वेश्चन, इसको रिवाइज करना, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाते हैं, अगर आप आपने कभी पहले से नहीं किया तो आप नहीं कर पाओगे, राइट। तो कितना हो जाएगा three by five by four हो जाएगा, तो ऊपर पाँच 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 यानी पाँच का चार बार और नीचे चार का चार बार, राइट, फाइव बाई फोर का की पावर फोर। अच्छा क्वेश्चन है यह। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि two x plus three y plus four और इतना इज इक्विवेलेंट टू इतने के बराबर है, तो then what is value of G plus F minus C upon A B H. यानी हमको दिया है देखो two x plus three y plus four into two x plus three y minus five और बराबर में कितना दिया है, यह दे रखा A x square plus B y square plus two h x y plus two g x plus two f y और प्लस सी। और हमसे पूछा जा रहा है कि g plus f minus c upon में ए बी एच का मान बताना है। और अगर हमने ऑप्शन की तरफ नज़र डाला तो यहाँ पे क्या है, एक नंबर आ रहा है, राइट, यानी न्यूमेरल नंबर में आ रहा है पैंतीस चार सौ बत्तीस। तो यानी हमको क्या है यहाँ पे सभी number A G F C upon में ए बी एच का या तो हमको अलग अलग इंडिविजुअल मान पता चल जाए या कुछ हम ऐसा रिलेशन निकाल दे। यानी हमको क्या है कि यहाँ पे जो नंबर लेटर्स हैं इनको एलिमिनेट करना है।
तो अगर हमको अगर जी एफ सी का अलग अलग मान चाहिए तो एक काम यह कर सकते हैं कि हम इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर दें और यहाँ से क्या करें, कोफिशिएंट का को इक्वेट कर दें, तब भी हमको पता चल सकता है। देखो क्या करें कि हम यहाँ से पहले इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर प्लस छः दूनी तीन दूनी छः एक्स वाई माइनस दस एक्स प्लस छः x y plus nine y square minus fifteen y plus eight x twelve y minus twenty. ज़रा इसको और सिंप्लीफाई कर लो तो ये फोर एक्स स्क्वायर है, four x square plus plus nine y square, nine y square. उसके बाद क्या है, देखो एक्स वाला टर्म हो गया, वाई वाला टर्म हो गया, अब एक्स वाई वाला ले लेते हैं। तो छः एक्स वाई और छः एक्स वाई, तो ये कितना हो गया बारह एक्स वाई। अब इसके बाद एक्स वाला टर्म ले लो तो टेन एक्स और यहाँ पे आठ एक्स, तो यह कितना हो जाएगा माइनस टू एक्स। और अब वाई वाला टर्म ले ले तो वाई वाला टर्म ये माइनस फिफ्टीन और ये प्लस ट्वेल्व, तो यह कितना हो जाएगा minus three y, minus three y और ये माइनस ट्वेंटी, यानी अब कांस्टेंट टर्म तो माइनस ट्वेंटी। अब यहाँ से अगर हम चाहें तो इक्वेट कर सकते हैं, तो ए की वैल्यू यहाँ से हमको कितना मिली चार, बी की वैल्यू कितना हो गई नौ, टू एच की वैल्यू कितना आ गई बारह, और टू जी की वैल्यू आ गई कितना माइनस टू, और टू एफ की वैल्यू कितना आ गई माइनस थ्री, और सी की वैल्यू कितना आ गई माइनस में ट्वेंटी, माइनस में ट्वेंटी। तो जो हमसे पूछा उसको निकाल लेते हैं। हमसे पूछा G plus F plus C, तो जी की वैल्यू यहाँ से देखो कितना आ जाएगी, जी की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन, एफ की वैल्यू कितना आ गई minus three by two, right, और एच की वैल्यू कितना आ गई सिक्स। तो इसको लिख लेते हैं, जी कितना हो गया, जी कितना है माइनस वन, एफ कितना है minus three by two, C कितना है माइनस ट्वेंटी, तो minus twenty plus twenty twenty हो जाएगा, अपान में ए कितना है फोर, बी नाइन और सी कितना है A B H, H H कितना है सिक्स। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं हम, यह हो जाएगा दो एक कम दो, दो तीन पाँच, पाँच but minus five but by two, और यहाँ इसमें अगर हम गुणा कर देंगे यह फोर्टी हो जाएगा बटा में दो, और नीचे कितना हो गया चार नौ छः, ऊपर में हो गया thirty five divided by two four nine six. इसको अगर हम सिंप्लीफाई कर रहे हैं तो यह तो नहीं कटेगा किसी से, तो ठीक है, यह कितना हो गया चौवन, चौवन गुणे आठ हो जाएगा, चौवन गुणे आठ कितना हो जाएगा चार सौ, चार सौ बत्तीस। कौन सा ऑप्शन होगा पहला, मान लो पैंतीस आ गया तो ये हमको दिख गया यहाँ पे, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है, कभी कभी इस तरह के भी क्वेश्चन आते हैं, राइट। तो यहाँ पे अब हमको पता है कि यहाँ पे जी एफ सी है, ए बी एच है, जो देखो आपको अलजेब्रा में एक एक मैं आपको क्लू देता हूँ, मतलब यह एक्सपीरियंस से मैंने सीखा है कि कभी कभी जब आपको कुछ ना समझ आए, जैसे आप यहाँ पे देखो तो एक चीज़ आप ध्यान में रखा करो कि जैसे G F C A B H, यहाँ पे चार वेरिएबल्स हैं, राइट, अननोन वेरिएबल्स हैं, और हमारे सामने केवल एक रिलेशन दिया हुआ है। तो किसी भी तरीके से हम छः अननोन है और दो हमारे सामने एक रिलेशन तो हम निकाल ही नहीं सकते। तो ऐसा यहाँ पे कुछ ऐसा हो रहा होगा ज़रूर, ठीक है। तो यहाँ पे आपके दिमाग में ऐसा आना चाहिए कि हो सकता है कुछ इसको सॉल्व करने के बाद G F plus C minus upon में ए बी एच इस तरह से कुछ कॉमन वगैरह लेने के बाद यहाँ पे कुछ नंबर बन जाएगा, या हो सकता है हम कहीं कुछ ऐसा जुगाड़ लगा के इसमें से जी एफ सी का अलग अलग मान निकाल सकते हैं। तो जैसे इस क्वेश्चन में क्या था कि यहाँ पे अगर हम कोफिशिएंट इक्वेट कर देते तो इनका हमको अलग अलग मान निकल जाता, राइट। तो यहाँ से हमको एक आइडिया लगता है। उसके बाद भी आप जितना प्रैक्टिस करोगे आपके अंदर खुद डेवलप हो जाएगी समझ, और आप भी नए नए तरीके खुद से ढूंढ लोगे कि हर क्वेश्चन अलग अलग क्वेश्चन के लिए आपकी अलग अलग अप्रोच हो जाएगी, राइट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि five root five x cube minus eighty one root three, देखो यह है five root five x cube minus में eighty one root three y cube divided by root five x minus three root three y. अब बराबर में हमको दिया है a x square plus b y square plus c x y, और यहाँ पे क्यूब का फैक्टर है। तो देखो यही है कि अगर आपकी प्रैक्टिस होगी तो आपने तुरंत सोच लिया होगा क्या कि a cube minus b cube का फॉर्म बन रहा है, ऊपर में a cube minus b cube होगा, और देखो यहाँ पे जब नीचे हमारा क्या ए माइनस बी है, जब इसको काट देंगे तो हमको बचेगा a square minus a b, यहाँ माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा प्लस बी स्क्वायर। वही देखो यहाँ पे बन रहा है ए एक्स स्क्वायर, एक बार स्क्वायर का टर्म है, एक बार ए वाई स्क्वायर और एक बार एक्स वाई का टर्म बन रहा है, राइट। तो देखो क्या हुआ, देखो उसके बाद हम इसको कोफिशिएंट इक्वेट कर सकते हैं और हमको ए बी सी का अलग अलग मान निकल जाएगा और जो हमसे पूछ रहा है वो हम बता लेंगे। तो देखो यहाँ पे फाइव रूट फाइव है, यानी हम कह सकते हैं रूट फाइव एक्स का होल क्यूब, यहाँ पे कितना हो जाएगा तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, तो यानी हम बोल सकते हैं यह कितना होगा थ्री रूट थ्री का होल क्यूब रहा होगा, थ्री रूट थ्री वाई का होल क्यूब। क्यों? क्योंकि तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस और रूट थ्री का एक बार स्क्वायर होगा तो तीन सत्ताईस नहीं इक्यासी, फिर एक रूट थ्री बच जाएगा और नीचे कितना हो जाएगा रूट फाइव एक्स माइनस में थ्री रूट थ्री वाई। तो यह क्या हो गया a cube minus b cube का टर्म बना, तो इसको काट देंगे तो हमको क्या बचेगा, यहाँ हो जाएगा root five x square plus इसका स्क्वायर होगा तो नौ और नौ गुणे तीन वाई स्क्वायर माइनस में ए बी, तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा a b root five into three root three x y. अब बराबर हमको कितना दिया हुआ है यहाँ पे a x square plus b y square plus c times x y. अब यहाँ से हमको क्या करना है, केवल इक्वेट कर लेना है। तो देखो यह कितना हो जाएगा, ए की वैल्यू हमको यहाँ से मिली कितना, रूट में फाइव बी की वैल्यू कितना मिली? ट्वेंटी सेवन और सी की वैल्यू कितना मिली? थ्री रूट फिफ्टीन तो हमसे जो पूछा तो सिक्स ए ए की वैल्यू हमने बोला रूट फाइव है प्लस बी की वैल्यू ट्वेंटी सेवन है माइनस में fifteen into three root fifteen right. तो यहाँ पे रूट फाइव की जगह पे ये नंबर कटेगा नहीं, और यहाँ पे हमारा नंबर क्या पूरा पूरा कट रहा है, यानी मतलब यह परफेक्ट स्क्वायर नहीं बन रहा है, बनेगा हमारा नंबर जो रेशनल नंबर में आ रहा है, राइट, इरेशनल आ रहा है, जबकि आंसर रेशनल नंबर में आ रहा है। कहीं गलती है क्या? रूट फाइव हो गया यहाँ से, हमने बोला कि इसका स्क्वायर कर देंगे पाँच, रूट फाइव हो जाएगा, राइट। अच्छा यहाँ पे स्क्वायर होगा तो यह भी स्क्वायर हो जाएगा ना, इसका पाँच कट जाएगा, ठीक ठीक। यह कितना होगा, A square plus B square plus A भी होता है, तो यह पाँच का स्क्वायर होगा तो पाँच आ जाएगा, फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो ए की वैल्यू कितना हो जाएगी पाँच। वही मैं सोच रहा हूँ कि यह नंबर कटना चाहिए, तीस प्लस ट्वेंटी सेवन माइनस में देखो यह पंद्रह पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, फोर्टी फाइव हो जाएगा। तो यह कितना बचा पैंतालीस माइनस फिफ्टीन, तो यह कितना हो गया ट्वेल्व। तो कौन सा आंसर आंसर होगा चौथा, ठीक है। तो कोफिशिएंट इक्वेट करने का दो क्वेश्चन हमने देख लिया, बाकी और क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करिए स्वयं से। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है कि A plus B plus C, A plus B, A B, B C, C A और ए माइनस बी, इसको हमको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो ठीक है, यहाँ पे सबसे आसान तरीका कि हम वैल्यू पुट कर लेते हैं, ए बराबर बी बराबर सी, और यहाँ पे हमको कोई बाउंडेशन भी नहीं दिया कि ए बी और सी इक्वल नहीं हो सकते हैं। तो इनको रख लेंगे तो यह कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, यह कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, और यह कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो कितना मिला हमको, तीन त्रिका नौ आठ, आठ किसमें मिलेगा, जिसमें एक एक अगर जोड़ देंगे दो गुड़े दो गुड़े दो तो आठ हो जाएगा। ये कौन सा हो जाएगा, फोर। तो आसान क्वेश्चन था अगर हम वैल्यू पुट कर लें, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि x plus y plus z बराबर कितना, जीरो दे रखा है। तो हम ऐसा करते हैं कुछ नंबर इसमें से ले लेते हैं, यानी वाई जेड को जीरो ले लें, एक्स को क्या ले कर दें, यानी तीनों को अगर जीरो कर देंगे। अच्छा देखो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना, अभी क्वेश्चन आगे देखो, x square plus y square plus z square अपान में क्या है, x square plus y square plus z square अपान में हमको दिया है जेड स्क्वायर माइनस में एक्स वाई। अब अगर हम तीनों जीरो रख देते तो यह भी जीरो हो जाता, तो फिर इस एक्सप्रेशन का मान कितना हो जाता है, इनफाइनाइट हो जाता, तो यह गलत हो जाता। तो ऐसा करते हैं एक्स जीरो ले लेते हैं और वाई बराबर वन रख देते हैं, जेड बराबर माइनस वन रख देते हैं, ये एक्स जीरो वाई वन और जेड कितना माइनस वन। अब देखें कोई ऐसा उल्लंघन तो नहीं हो रहा है, या तो जीरो हो जाएगा जेड माइनस वन हो जाएगा, क्लियर है, सही है। यहाँ पे देखो जेड जीरो नहीं रख सकते थे, ले सकते हैं, जीरो भी, जेड भी जीरो ले सकते हैं, जेड जीरो रख लें और एक्स वाई को ये वन माइनस वन कर सकते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो देखो क्या हो जाएगा, ऊपर अगर रखेंगे तो ये वन वन टू हो जाएगा और नीचे कितना हो जाएगा, जेड की वैल्यू हमने माइनस वन तो वन और ये जीरो हो जाएगा तो टू, तो इसका आंसर कितना आएगा दो। कौन सा ऑप्शन होगा, दूसरा। ठीक है, तो वैल्यू पुट करके इस तरह के क्वेश्चन को बड़े आसानी से किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया कि अंडर रूट में ten minus two root twenty one plus under root में ten eight plus two root fifteen बराबर root a plus root b, तो where a and b are positive integer then the value of root a b is closest closest to, यानी रूट ए बी का क्लोजेस्ट यानी निकटतम मान क्या होगा, हमसे ये पूछ रहा है। देखो रूट और ये अगर सभी इंटीजर नंबर्स हैं तो ये जरूर परफेक्ट स्क्वायर बनना चाहिए। Two root twenty one plus root में eight plus two root fifteen, अब बराबर में क्या दिया है, root a plus root b, यानी हम इसको अगर ब्रेक कर सकें, देखो रूट ए का मान अगर हम इक्वेट करना चाहें तो रूट ए बराबर यानी ए बराबर क्या हो जाएगा, ten minus two root two one हो जाए, two ten minus two root twenty one हो जाएगा। लेकिन इसका हमको कोई फ़ायदा नहीं होगा। ट्वेंटी वन का अगर हम एग्जैक्ट मान अप्रॉक्स मान निकालें फिर दो का गुणा कर इसको बनाएं, उससे आसान तरीका है कि अगर यह नंबर देखो तो यह एक स्क्वायर रूट बन जाएगा। किसका, रूट सेवन और रूट थ्री का, root seven minus root three का देखो यह स्क्वायर होगा, राइट, कितना सात तीन दस और यह हो जाएगा दो गुणे तीन गुणे सात तीन इक्कीस। यह कहाँ से क्लू मिला मुझे, ये देखो यहाँ पे देख, जब भी हमने बताया आपको यहाँ से ही हमेशा यहीं से मिलेगा clue, two times a b, तो एक दो तो हो गया और ए बी हो गया एक सात और तीन हो गया सात तीन दस भी हो गया। इसी तरह देखो यहाँ पे यह पाँच और तीन का होगा तो यह क्या हो जाएगा रूट, यह प्लस होगा तो root five plus root three का होल स्क्वायर, तो रूट हट जाएगा तो हमको मिलेगा root seven minus root three की वैल्यू, या ए की वैल्यू आ गई और बी की वैल्यू कितना आ जाएगी, हमने इक्वेट कर लिया कि भाई यह इसके बराबर है, यह इसके बराबर है, राइट। ये कितना जाएगा, बी की वैल्यू हमको यहाँ से मिल जाएगी, वो आ जाएगी root five plus root three. Clear है, ठीक है। अच्छा अच्छा एक चीज़ गलत कर रहा हूँ मैं, देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिख देते हैं। यहाँ पे देखो यह आ जाएगा आपका कितना, रूट सेवन माइनस में root three plus root five plus root three बराबर में कितना हो जाएगा, root a plus root b. यहाँ पे अगर मान लो यक्स वाई यार यहाँ पे ए वगैरह कुछ लिखा होता ना, जैसे यहाँ पे एक्स होता यहाँ पे एक्स होता, राइट, जैसे यहाँ पे एक्स होता यह भी एक्स का कोफिशिएंट होता तो, तो हम डिसाइड कर सकते थे। यहाँ किसी वेरिएबल्स का कोफिशिएंट नहीं है, अगर हम इसको लिख दें रूट सेवन और प्लस रूट फाइव, इसको रूट फाइव कर दें तब भी तो हो सकता है, तो ये तो गलत हो जाएगी, इस तरह से नहीं कर सकते कर सकते। इसको ज़रा सिंप्लीफाई कर लें। अब देखो दो टर्म बच्चा हमारे सामने, रूट फाइव और रूट सेवन। अब यहाँ पे root a plus root b, अब यहाँ पे भी ऐसा नहीं है इसको हम root five plus root seven लिख दें तो कोई दिक्कत नहीं, तो यानी यह डिसाइड नहीं कर सकते, लेकिन यह हमको पता है कि रूट सेवन की वैल्यू अगर हम सेवन ले लें तो यानी रूट ए की वैल्यू अगर हम बराबर सेवन करें और रूट बी की बराबर रूट फाइव से इक्वेट कर लें तो यानी हम कहेंगे ए बराबर सात और बी बराबर पाँच। या आप वाइस वर्षा कर सकते हो कि ए बराबर पाँच ले लो, बी बराबर सात। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे फ़र्क इसलिए नहीं पड़ने वाला कि हमको इसको प्रोडक्ट लेना है अल्टीमेटली। तो अगर ए की वैल्यू सात हो या पाँच हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो ये कितना हो जाएगा? सेवन इंटू फाइव, तो ये कितना होगा? थर्टी फाइव। अब देखो छः का स्क्वायर अगर छः छत्तीस होता तो ये छः हो जाता, तो छत्तीस है नहीं, छत्तीस से कम है, तो ये छत्तीस से छः से भी क्या होगा? थोड़ा कम होगा, फाइव पॉइंट नाइन। तो क्लोजेट मान कितना होगा? फाइव पॉइंट नाइन। क्लियर है? तो एक हाँ छोटी सी गलती मत कर देना कि यहाँ पे डायरेक्ट इक्वेट मत कर देना, पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेना। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है कि b प्लस सी बराबर A x, C plus A बराबर B Y, A plus B बराबर सी जेड, तो हमको इस एक्सप्रेशन का मान बताना है। तो ऐसा करते हैं कि हम इसमें ए बराबर बी बराबर सी वन ले लें, कोई दिक्कत। तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमको दो, वाई की वैल्यू आ जाएगी दो और जेड की वैल्यू आ जाएगी दो। इसमें पुट कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा? One by nine, one upon में three plus one by three plus one by three, तो ये कितना हो जाएगा? वन हो जाएगा, तो यानी वन बाई नाइन। तो कितना हो जाएगा इसका आंसर? तीसरा। तो यानी यह समझिए कि आपने जो इंपॉर्टेंट टॉपिक था, यानी जहाँ पे हमको करना पड़ता है, जहाँ पे हम वैल्यू पुट नहीं कर सकते हैं, जहाँ पे रेस्ट्रिक्शन होता है, उन सभी चीज़ों को हमने पार पा लिया है। यानी अब इसके आगे समझ लीजिए आपके लिए आसान ही होगा क्वेश्चन, राइट। वैसे तो ये क्वेश्चन अच्छे हैं, काफ़ी टफ है। अगर आप ट्रेडिशनल मेथड से जैसे हम लोग मैथ में पढ़ते हैं इंटर वगैरह में, उस तरह से अगर हमको करना पड़ता है, यानी हमको प्रूव करना पड़ता है, तो ये टफ होगा। लेकिन यहाँ पे क्या है कि हमारा ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है और यहाँ पे हम फ्री हैं वैल्यू पुट रखने करने के लिए, तो वैल्यू पुट करके हम इन सब क्वेश्चन को सेकंड में भी कर सकते हैं, राइट। लेकिन अगर आपको ये प्रूव करना होता तो आप नहीं कर पाते, मतलब हो जाएगा लेकिन आपको क्या होगा, फिर मेहनत करना पड़ेगा। ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल मेथड से आपको बार बार दिमाग लगाना पड़ेगा हर एक क्वेश्चन में, और वैल्यू पुट करने पर हमको फ्री हैं, कुछ भी वैल्यू रख के अपना नंबर सेटिस्फाई करा सकते हैं। तो इसलिए हम मैं कह रहा हूँ कि जो जो टफ टास्क था हम लोगों का, जहाँ पे हमारे सामने रेस्ट्रिक्शन था, उसको हमने पार पा लिया है। अब आगे हमारे आसानी क्वेश्चन है। और ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी क्योंकि अब मैं नहीं चाह रहा हूँ कि एक और वीडियो इसके लिए बात बनाओ जाए बनाया जाए, यानी जो बचे हुए क्वेश्चन है उनको इसी में कवर करने का प्रयास करूँगा मैं, ताकि सारे क्वेश्चन क्या हो जाए कि इसी वीडियो में कवर हो जाए। ठीक है, ज़्यादा लंबी वीडियो होने के से भी हो सकता है कि आप लोग पूरी वीडियो देखे नहीं, तो पूरा मेरा मेहनत करने का कोई मतलब नहीं हुआ अगर आप पूरी वीडियो देखोगे नहीं, राइट। मैं चाहता हूँ कि आप मैक्सिमम आउटपुट मिले आपको, जितना वीडियो देखो उसको आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा मिले, एडवांटेज हो। तो आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि X Y and Z are three number such that X plus Y बराबर थर्टीन, वाई प्लस जेड बराबर फिफ्टीन, जेड प्लस एक्स बराबर sixteen, then the value of X plus Y plus X Z upon में एक्स वाई जेड। यानी अगर हम इसको में से एक्स कॉमन ले लें तो हमको मिल जाएगा ऊपर कितना, वाई प्लस जेड अपान में कितना नीचे आ जाएगा वाई जेड, लेकिन वाई जेड का हमको मान पता नहीं है।
तो सबसे पहले काम करते हैं कि हम एक्स वाई जेड का मान तो निकाल सकते हैं, x plus y plus z बराबर कितना हो जाएगा, देखो इन सभी को ऐड कर लो तो इन नम, सभी नंबर को ऐड करेंगे तो टू टू टाइम्स हो जाएगा, तो यह कितना हो जाएगा थर्टी वन, थर्टी वन और फोर्टी वन, फोर्टी फोर, तो फोर्टी फोर डिवाइड कर देंगे तो कितना हो जाएगा twenty two. X plus y plus z का मान हमको पता चल गया बाईस। अब हमसे पूछा है कि इसका मान पूछ रहा है, तो यहाँ तो हम अगर चाहें तो अलग अलग मान भी निकाल सकते हैं, राइट। अगर हमको देखो ये जेड और एक्स की वैल्यू कितना सोलह, तो वाई तो यहाँ से हमको पता चलेगा छः, और जेड का मान अगर हम निकाल लें यहाँ से एक्स वाई रख लें, एक्स वाई बराबर तेरह है तो जेड का मान हमारा कितना आ जाएगा तेरह, तेरह है तो नौ, तो हम चाहें यहाँ पे पुट कर लें तो वाई प्लस जेड का मान हमको पता है कितना दे रखा है पंद्रह, एक्स कॉमन ले लिया, नीचे से एक्स कट जाएगा, नीचे वाई जेड हो जाएगा, तो वाई जेड का छः गुणे नौ कितना हो जाएगा पाँच गुणे में दो, तो पाँच बटा अट्ठारह। आसान, आसानी से आ गया, लेकिन अच्छा क्वेश्चन था यह, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दिया कि x plus y plus z बराबर zero, then what is the value of three y square x square plus z square. देखो यहाँ पे भी अगर आप इस तरह सोचोगे ना कि वाई एक्स बराबर वाई बराबर जेड बराबर जीरो ले लो तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे जीरो रखो तो ये इनफाइनाइट हो जाएगा। तो फिर वही हम करते हैं, अगर मान लो एक्स बराबर जीरो ले लेते हैं, वाई बराबर वन और जेड बराबर माइनस वन ले लेते हैं, तो देखिए अगर यहाँ पे यह वाई एक्स हमारा जीरो हो जाएगा, वाई की वैल्यू माइनस वन हो, यानी कोई गलत नहीं होगा, ठीक है। तो यह कितना हो जाएगा थ्री टाइम प्लस एक्स की वैल्यू तो जीरो, जेड की वैल्यू वन हो जाएगी, अपान में टू इंटू वन हो जाएगा और यह वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो चार बटा दो यानी कितना मिलेगा हमको दो। कौन सा ऑप्शन होगा पहला, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन था हमारा पहला क्वेश्चन, ठीक है, पहला ऑप्शन हो जाएगा, राइट। तो यही देखो वैल्यू पुट करने का हमको सबसे बड़ा एडवांटेज होता है कि हम क्वेश्चन को सेकंड में भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन वही जहाँ पे वैल्यू पुट नहीं कर पाते हैं फिर उनको हमको क्या होता है, फिर इस फॉर्म में बनाना पड़ता है, तो वो हमारे लिए डिफिकल्ट होता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया कि x cube x two sorry x one x two x three बराबर फोर ब्रैकेट में four plus x one x two x three, then what is the value of इतना। देखो अगर यहाँ पे आप x one x two x three बराबर में कितना four times four plus x one plus x two plus x three, तो एक चीज़ अगर आप सोच पा रहे हो यहाँ पे, अगर हम मान लो एक्स बराबर देखो चार रख देंगे तो यह कितना हो जाएगा चार चार चार, तो चार टाइम्स चार हो जाएगा, और यहाँ पे भी यह कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, तीन बार यह भी बन जाएगा और यहाँ पे भी तीन बार दिया हुआ है, राइट। और चार के अलावा अगर कोई नंबर लोगे तो यह यह पेयर नहीं बनेगा। अगर जैसे मान लो यहाँ पे तीन ले लो तो यह तीन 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 हो जाएगा, तो तीन थ्री टाइम्स होगा, फोर नहीं होगा। तो यानी हम चाहें तो इन तीनों का नंबर क्या ले लें, चार चार ले लें, तो ये हमारा सेटिस्फाई कर देगा। तो एक्स वन बराबर एक्स टू बराबर एक्स थ्री कितना हमने ले लिया, फोर ले लिया। यह हमको कहाँ से क्लू मिला, यहाँ पे कि यह फोर टाइम्स फोर हो गया, यहाँ पे एक फोर है तो थ्री टाइम्स फोर हो गया, और यहाँ पे भी थ्री टाइम्स फोर हो जाएगा अगर फोर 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 रख देंगे।
अब तो हमारे लिए बिल्कुल आसान हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, एक बटा में छः, एक बटा में छः, एक बटा में छः, तो तीन बटा में छः यानी कितना हो जाएगा, तीन बटा में छः का मतलब एक बटा में दो, ठीक है। तो ये तो हम बिल्कुल ओरल कर सकते हैं देख के ही, राइट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि x बराबर a by b plus b by a, y बराबर इतना इतना दिया है और हमसे पूछ रहा है कि इसका मान बताओ। तो यहाँ पे हम सिंपलेस्ट फॉर्म ले लेते हैं कि ए और बी का मान कितना ले रख लेते हैं, वन रख लेते हैं। तो एक्स बराबर वाई बराबर जेड बराबर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो इसमें पुट कर लेते हैं, ये कितना हो जाएगा हमारा, दो दूनी चार दूनी आठ, ये कितना हो जाएगा चार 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 माइनस बारह, तो कितना हो जाएगा माइनस फोर। कौन सा, पहला। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि if a plus a square plus a plus a cube minus one बराबर zero, then what is the value of a cube plus one by a, यानी हमको बताना है कि ए क्यूब अपान में वन बाई ए का मान क्या होगा, ठीक है। दिया है a plus a square plus a cube minus one बराबर कितना दे रखा है, जीरो। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे हम वैल्यू पुट नहीं कर सकते, कोई ऐसा ए का मान हम सोच भी नहीं पाएंगे, ठीक है, जो ये जीरो देगा। तो क्या करें हम, और हमसे पूछा है कि a cube a cube plus one by a का मान पूछा है, ठीक है। यानी इस फॉर्म में हम इसको कुछ ऐसा बना दें, इस तरह से बना दें ताकि हमको क्या एक मान निकल जाए। क्या कर सकते हैं हम यहाँ से, सोचो। ए क्यूब होगा, अगर ए की पावर फोर होता है यह, तो अगर हम ए की पावर फोर होता तो अगर हम यहाँ से मान लो ए की पावर फोर होता, अगर हम ए कॉमन ले लेते तो यहाँ पे ए की पावर थ्री बच जाता और यहाँ पे ए की पावर वन हो जाता, लेकिन वह भी नहीं है। समझ पा रहे हो? जैसे मैं कह रहा हूँ कि अगर यह ए की पावर फोर होता प्लस वन होता तो ए की पावर थ्री कॉमन ले लेते तो a cube plus one by a बन जाता, और यही हमको चाहिए, इस फॉर्म में बना बनाना पड़ेगा हमको। तो ऐसा करते हैं कि ए से हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं अपनी सुविधा के लिए। देखो यह कितना हो जाएगा, a square plus a cube plus a की पावर फोर, और यह हो जाएगा माइनस ए बराबर जीरो, राइट। अब इसके बाद क्या किया जाए, इसके बाद अगर इसको इसको सिंप्लीफाई करें तो क्या हो जाएगा, ए की power four plus one upon में ए, यानी इतना हमको मान चाहिए, यानी वही वन वाला फैक्टर है जो वन हमको मिलना चाहिए, राइट। तो कैसे करेंगे इसके आगे, अच्छा क्वेश्चन है यह। देखो एक काम कर सकते हैं इसमें हम क्या कि चाहे तो हम जैसे अगर हम यहाँ से बोलें कि a plus a square plus a cube बराबर वन रख सकते हैं, बिल्कुल, और हम कहेंगे कि एक के बराबर कितना value a plus a square plus a cube, right. तो क्यों ना हम रिवर्स चलते हैं, जैसे यहाँ से हम चलें एक पावर फोर प्लस वन अपान में ए हमको चाहिए, तो ए की पावर फोर अब प्लस वन की जगह हम चाहें तो रख सकते हैं a plus a square plus a cube upon में ए। अब इससे हमको कुछ मदद मिला, इससे भी हमको कुछ मदद मिलेगा। अगर हम चाहें तो ए कैंसिल भी कर दें, तो अगर हम चाहें तो ए कैंसिल कर दें तो यह a cube plus one plus a plus a square, यानी यह बन जाएगा। देखो अगर हम चा हम अगर इसमें से या ऐसा करते हैं कि यहाँ से ए की पावर फोर के मान अगर हम निकाल के रख दें तो यह कितना हो जाएगा, यहाँ से ए की पावर फोर अगर वैल्यू रख दें तो यह हो जाएगा ए, ए जाएगा तब पॉजिटिव हो जाएगा माइनस में ए स्क्वायर माइनस में a cube plus a plus a square plus a cube अपान में कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा। अब क्या हो रहा है, यह नंबर कट जाएगा और यह कितना हो जाएगा, टू ए हो जाएगा, तो कितना आंसर आ जाएगा, दो। बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, काफ़ी दिमाग लगाना पड़ा इसमें। देखो यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें क्या है कि हमारा नंबर हम साधारण जैसे अभी पीछे क्वेश्चन करके आ, करते आ रहे थे बड़े आसानी से हो जा रहा था, यहाँ पे वैल्यू भी पुट नहीं कर पा कर सकते हैं। देखो जिनको नहीं समझ आया एक मैं बात समझा दे रहा हूँ। हमको दिया था कि a plus a square plus a cube के माइनस वन बराबर जीरो दिया था। तो हमने देखा कि कि अगर यह ए क्यूब अपान में वन बाई ए के फॉर्म में बन जाए या कुछ इस तरह से बन जाए जिससे हम हम अपने मान के आसपास पहुँच जाएँ। फिर अगर हमने देखा कि इसमें अगर ए की power four plus one by a बन रहा है और क्यों ना हम ऐसा करते हैं कि रिवर्स चलते हैं और वन का मान अगर हम इसको बराबर कर देंगे तो पक्षांतर कर देंगे तो यह वन बराबर कितना आ जाएगा, a plus a square plus a cube बराबर वन आ जाएगा। तो हमने वही किया कि ए की पावर फोर और इसमें से ए का मल्टीप्लाई कर दिया तो ए की पावर फोर हमको पता चल गया, ए की पावर फोर की वैल्यू हमने रख दिया यहाँ से हम, तो ए की पावर फोर प्लस वन की जगह पर हमने इतना वैल्यू पुट कर दिया और ए के पावर फोर यहाँ से निकाल के इसको पुट कर दिया तो यह नंबर कट गया। अच्छा अगर हम इसमें से मान लो ए कॉमन ले लेते तो क्या होता, a cube plus one plus a plus a cube, right. और यह मान, यह मान क्या है, यह मान हमको पता है कितने के बराबर, वन के बराबर है, तो वन प्लस वन बराबर दो, तो इससे भी आ जाता, कोई ज़रूरत नहीं हमको ए की पावर फोर के मान रखने का, हम यहाँ से भी कर सकते थे। तो दोनों तरह से हमारा आंसर कितना आएगा, दो आएगा। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिया हुआ कि अंडर रूट में a square plus b square plus a b root close bracket close plus root में a square plus b square minus a b bracket close बराबर वन। तो हमसे पूछा one minus a square into one minus b square का वैल्यू क्या होगा। अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे हम वैल्यू भी नहीं पुट कर पाएंगे कोई, राइट। देखो हमको दिया कि रूट में a square plus b square plus a b, और अगर ये टू बी होता तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाता, तो क्वेश्चन हमारे लिए आसान हो जाता। और अगर हम इसको इस तरह से लिखना चाहें ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस में माइनस ए बी, तब भी कोई बात नहीं बनने वाली है क्योंकि हमारा रूट नहीं हटेगा। तो पहले हम रूट हटाने का प्रयास करते हैं, तो इसको वन माइनस लिख सकते हैं कितना, रूट में a square plus b square minus में ए बी, राइट। अगर अब हम दोनों तरफ स्क्वायर कर दें तो रूट हमारा हट जाएगा, स्क्वायर प्लस ए बी यहाँ मिलेगा one A square plus B square minus A B, और दूसरे ब्रैकेट में क्या होगा टू टाइम्स रूट में A square plus B square minus A B, right. अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखो ए से ए कट जाएगा, बी से बी कट जाएगा, और यह कितना मिला हमको वन, ए बी वाला टर्म इधर आ जाएगा तो two times A B minus one हो जाएगा, इधर आएगा, और इधर कितना होगा minus two times root A square plus B square minus में ए बी आ गया। ठीक है, सभी देख लेते हैं एक बार, माइनस वन इधर लाएंगे, इधर हो जाएगा प्लस टू बी। तो अब एक बार और स्क्वायर कर लें तो जिससे क्या होगा रूट हमारा हट जाएगा, राइट, और वन माइनस ए स्क्वायर और वन माइनस बी स्क्वायर हमको चाहिए, राइट। तो अगर स्क्वायर कर लेंगे तो यह कितना हो जाएगा four A square B square plus one minus दो दूनी चार ए बी, यहाँ पे कितना हो जाएगा दो दूनी चार A square plus B square minus में ए बी, तो यह minus four A B minus four A B तो कट जाएगा, और यह कितना मिलेगा four A square B square plus one बराबर में कितना हो जाएगा four A square plus four B square. हमसे पूछा A square one minus A square one minus B square, तो इसको इधर लेके आते हैं four A square B square minus में four A square minus four B square plus one बराबर जीरो। अगर यहाँ से चार स्क्वायर चार ए स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं तो काम बन जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना ए स्क्वायर माइनस बी हो जाएगा, वन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे इस वन माइनस मतलब बी स्क्वायर माइनस वन का फॉर्म नहीं बन रहा है, राइट। लेकिन अगर यहाँ पे एक चार मिल जाए, जैसे देखो यहाँ पे अगर हम फोर ए कॉमन ले लें, मान लो फोर ए स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे यह बी स्क्वायर माइनस वन बन जाएगा, और यह एक हमको चाहिए बी स्क्वायर माइनस वन का, लेकिन यहाँ पे नहीं बन रहा है। तो अगर फोर बी स्क्वायर और प्लस फोर अगर एक ले लें, अपने से ऐड कर लेते हैं, और प्लस वन है, एक माइनस चार घटा देंगे, या चार चार कट जाएगा। तो देखो यहाँ से अगर हम कितना वन फोर कॉमन ले लेंगे तो यह यह कितना मिल जाएगा हमको, यहाँ से मिल जाएगा यह बी स्क्वायर, राइट, यह हो जाएगा हमारा बी स्क्वायर, और यह कितना हो जाएगा, चार में से घटा रहे हैं तो यह माइनस वन हो जाएगा, और यह कितना मिलेगा माइनस थ्री, तो इधर लेते जा रहे हैं तीन हो जाएगा। तो यहाँ पे इधर हमको कितना मिला, एक ब्रैकेट में मिल जाएगा फोर ए स्क्वायर माइनस में फोर, और दूसरे ब्रैकेट में कितना मिल जाएगा बी स्क्वायर माइनस वन बराबर में तीन। तो अगर यहाँ से हम चाहें तो चार कॉमन ले लें बाहर, तो चार बाहर ले लेंगे तो यह ए स्क्वायर माइनस में चार वन और दूसरे ब्रैकेट में बी स्क्वायर माइनस वन बराबर कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर। क्योंकि यहाँ पे हमारा उल्टा है, वन माइनस में है तो यहाँ से माइनस कॉमन ले लो, यहाँ से माइनस काम कॉमन ले लो, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा बाहर आके प्लस हो जाएगा दोनों, तभी हमारा आंसर कितना होगा तीन बटा चार। तो अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि रूट में one minus P square one minus Q square बराबर root three by two, then what is the value of इतना, ठीक है, इतना हमको मान बताना है। तो ऐसा करते हैं कि यहाँ पे एक वैल्यू जीरो रख सकते हैं क्या, जैसे अगर हम पी मान लो जीरो रख देंगे तो यह वन हो जाएगा और इसका मान कितना हो जाएगा कितनी वैल्यू रखेंगे, यह root three by root three by two आ जाएगा। तो ये एक बटा चार ले लेंगे तो कितना हो जाएगा, चार, चार में से तीन जाएगा, चार में एक से एक जाएगा तो कितना हो जाएगा तीन, तीन बटा में चार यानी रूट थ्री बाई टू। जैसे यह आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, ठीक है। ये कितना हो जाएगा भाई, हमको यहाँ पे वैल्यू ऐसी रखनी है कि इस पूरे एक्सप्रेशन का मान कितना जाएगा, रूट थ्री बाई टू हो जाए। वन माइनस क्यू स्क्वायर का मान कितना जाए, ये इसका मान आ जाएगा रूट थ्री बाई टू, यानी यह रूट में है ना, तो इसका स्क्वायर कर लो तो यह तीन बटा में कितना चार आ जाए, तो वन माइनस क्यू स्क्वायर बराबर तीन बटा में चार आ जाए। तो यहाँ से आप निकाल लोगे कितना आएगा, वन बाई टू। अब इतना नंबर आपको गेस कर लेना चाहिए, राइट, ये नंबर आप गेस कर सकते हो। तो ये नंबर हो जाएगा वन बाई टू। तो कितना, अगर हम क्यू का मान मान लो वन बाई टू रख देंगे तो ये नंबर तो हमारा यह इक्वेशन सेटिस्फाई कर जाएगा। अब देखो यहाँ पर रख लेते हैं तो यह हो जाएगा हमारा जीरो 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 और यह जीरो, तो मिला क्या रूट टू, देखो ये मिलेगा टू क्यू स्क्वायर प्लस यहाँ से भी मिलेगा कितना टू रूट क्यू स्क्वायर, यानी मिला two times two root Q square. Q square का मान कितना है one by one by two, Q की जगह पे वन बाई टू, टू से टू कट गया तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा दो। तो कौन सा होगा पहला। तो आसान क्वेश्चन था, वैल्यू पुट करके हमने आसानी से निकाल लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, आगे बढ़ें। अच्छा इसमें आंसर आ रहा है नन ऑफ these, right, कहीं गलत है क्या? वन बाई टू हमने रख दिया तो वन बाई, अच्छा वन बाई फोर हो गया, दो से दो काट देंगे, अच्छा अच्छा ठीक ठीक। देखो यह टू रूट टू इंटू कितना हो गया, वन बाई में फोर होगा, वन बाई टू हो जाएगा। और चाहो तो आप इसको क्या करो, तो अगर आप इस फोर मतलब one two time two into one by two हो जाएगा रूट टू ना, तो इसमें कोई मान नहीं होगा, फोर होगा, ठीक है, करेक्ट कर लीजिएगा इसको, इसका आंसर चार होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि एक्स अब बराबर ए माइनस बी अपान में ए प्लस बी, वाई बराबर Y B minus C plus B इतना, जेड की वैल्यू इतना दिया है, तो हमसे पूछ रहा है इसका मान बताओ। तो यहाँ पे अगर आप वैल्यू पुट करना चाहो तो कर सकते हो, जैसे अगर हम ए बराबर बी ले लें तो यह जीरो हो जाएगा, तो एक्स का मान जीरो हो जाएगा। उसी तरह चाहे तो हम बी बराबर सी भी रख लें तो बी है जीरो हो जाएगा, और इसको बराबर अगर हम बराबर कर लेते हैं तो यह भी बराबर जीरो हो जाएगा, तो कोई उल्लंघन तो नहीं हो रहा नियम का, देख लो कि सभी जीरो जीरो हो जाएंगे तो यह zero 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 zero, यानी हमारा आंसर कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो सही है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। आप चाहो तो इसमें ए बराबर बी बराबर सी रख लो तो क्या हो जाएगा, तो एक्स बराबर वाई बराबर जेड बराबर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और यहाँ पर जीरो जीरो रख लो तो ऊपर एक बटा में एक आ जाएगा, तो आंसर कितना होगा, एक। ठीक है, तो यहाँ पे आप वैल्यू पुट कर सकते हो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक्स अपान में X A plus Y B plus Z C, Y बराबर इतना दिया, जेड बराबर इतना दिया, और X plus Y plus Z बराबर नॉट इक्वल्स टू जीरो, यानी इनका सम जीरो नहीं होना चाहिए। देन ईच रेशियो इज, Each ratio is if इतना and x y then each ratio is, ठीक है, प्रत्येक का अनुपात क्या होगा। यानी बेसिकली आपसे बस ये पूछा जा रहा है, जो यह वैल्यू है ना, जैसे एक्स अपान में इतना, एक्स वाई बटा बटा इतना, जेड बटा इतना है, इनका रेशियो क्या होगा अगर हमको एक्स प्लस वाई प्लस क्या z equals to not not equals to zero, तो देन ईच रेशियो हमको बताना है। ठीक है, देखो तो आप चाहो तो शायद, आप चाहो तो सीधे इसमें क्या है वैल्यू पुट कर लो, एक्स बराबर वाई बराबर जेड बराबर वन रख लो, और x plus y plus z का भी उल्लंघन नहीं हो रहा क्योंकि ये जीरो नहीं हो रहा, यह कितना होगा तीन होगा। और देखो अगर हम एक रख देंगे तो हमारे सेटिस्फाई भी कर जाएगा, क्यों, देखो एक बटा में कितना हो जाएगा a plus b plus c बराबर एक अपान में a plus b plus c बराबर एक अपान में a plus b plus c, तो यह सेटिस्फाई भी कर रहा है और यही हमारा क्या हो जाएगा रेशियो भी हो जाएगा, एक बटा में a plus b plus c का रेशियो होगा, तो कौन सा ऑप्शन होगा, सॉरी कौन सा होगा इसमें, चौथा। ठीक है, तो ये आसान है, या तो या आप वैल्यू पुट कर लो सीधा, या आप इसके बराबर सभी बराबर क्या कर लो, बोल लो के है, तो इस के का मान निकालना होगा आपको। ठीक है, इस के का मान निकालना होगा सभी के बराबर, अगर आपने के रख दिया तो हमको रेशियो का मान पूछा तो इस के का मान आपको बताना होगा, राइट। तो अगर आप ट्रेडिशनल तरीके से करना चाहते हो तो उससे भी देख लो क्या होगा यहाँ से कि सभी के बराबर हमने के के मान लिया, तो के अगर हम मान लेंगे तो x बराबर कितना हो जाएगा, x बराबर हो जाएगा k times x a plus y b plus z c, इसी तरह y बराबर और तिर्यक गुणा कर देंगे। तो अगर हम x plus y plus z अगर सबको ऐड कर दें तो कितना हो जाएगा, k सब में से कॉमन हो जाएगा, यह हो जाएगा x a plus y b plus z c, यह x वाला वैल्यू हो जाएगा। इसी तरह y वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, y a plus z b plus z b plus कितना एक्स सी। इसी तरह जेड जेड वाली वैल्यू कितना हो जाएगी, यह हो जाएगा z a plus x b plus y c. देखो इन सभी नंबर को अगर हम ऐड करें तो क्या मिलेगा, देखो एक्स, अगर हम एक्स वाला पहले टर्म ले लें, एक्स यहाँ से ले लेते हैं, एक्स यहाँ से ले लेते हैं और एक्स यहाँ से ले लेते हैं, एक्स कॉमन ले लिया तो हमको क्या मिला, x plus b plus c. इसी तरह वाई वाला ले लो, वाई वाला भी ले लोगे तो क्या मिलेगा, a plus b plus c मिलेगा और जेड वाला भी मिलेगा। तो बेसिकली हमको क्या a plus b plus c एक ब्रैकेट मिल जाएगा, दूसरे ब्रैकेट में x plus y plus z और इंटू के, और इधर कितना है x plus y plus z, तो ये नंबर कट जाएगा। तो के का मान यहाँ से कितना आ गया, वन अपान में a plus b plus c. तो इतना मशक्क़त करने से अच्छा है कि हम वैल्यू पुट कर लेंगे कि एक्स बराबर वाई बराबर जेड रख लेंगे, बराबर वन रख लेंगे। ठीक है, विद इन सेकेंड में हमारा आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया कि a plus b plus c बरा प्लस डी बराबर चार दिया और इसका मान बताना है, राइट।
तो अगर हम मान लो ए बी सी डी सबकी वैल्यू एक एक रख देते हैं तब तो गड़बड़ हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यहाँ पे भी जीरो हो जाएगा, मतलब ये ए बराबर बी बराबर सी तो नहीं रख सकते हैं। तो ऐसा करते हैं कि ए बराबर चार रख देते हैं और बाकी बी बराबर सी बराबर डी बराबर जीरो रख लें, तो देखो कोई उल्लंघन नहीं होगा, राइट। यहाँ पे अगर ए का मान आ जाएगा या जीरो जीरो हो जाएगा, एक हो जाएगा या वन हो जाएगा, यहाँ पे वन माइनस ए बाई हो जाएगा और इतना हो जाएगा। देखो यह कितना हो जाएगा, यहाँ पे मिलेगा हमको वन अपान में वन माइनस फोर, बाकी यह कितना हो जाएगा जीरो जीरो वन हो जाएगा, प्लस यहाँ पे जीरो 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 यानी वन हो जाएगा, वन अपान में वन प्लस यहाँ पे कितना मिलेगा वन माइनस फोर, यहाँ पे भी वही मिलेगा। इसी तरह से इसमें भी ए वाला टर्म है तो यहाँ पे भी कितना मिलेगा वन अपान में वन माइनस फोर, तो यह कितना हो जाएगा one by minus three, one by minus three, one by minus three, तो कितना हो जाएगा माइनस वन और यह कितना हो जाएगा प्लस वन, तो कितना हो गया जीरो। कोई ऑप्शन है? ठीक है, पहला। तो यहाँ पे बस क्या है आपको वैल्यू पुट कर लो, ए बराबर चार रख लो, B plus C plus D बराबर जीरो, या आप कुछ भी रख लो। अगर हम करें ए बी सी बराबर जीरो रख लो, डी बराबर चार रख लो, तब भी हमारा आएगा आंसर, राइट। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि if P by A plus Q by B plus R by C बराबर वन है, A by P plus B by Q plus C by R बराबर जीरो, यानी यहाँ पे देखो पी बाई ए यह रिवर्स हो गया, तो पी क्यू आर और A B C are non zero, यह जीरो भी नहीं है, राइट, आर नॉन जीरो. तो हमको बताना पी बाई ए का whole square, Q by B का whole square, C by R by C का होल स्क्वायर का मान क्या होगा। तो यह एसएससी में पूछा गया बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। आप इसको जरूर वीडियो पॉज करके अपने से ट्राई करना एक बार। SSC CGL में पूछा गया यह क्वेश्चन, सीजीएल सीएचएसएल मुझे थोड़ा सा भी याद नहीं आ रहा, लेकिन ये एसएससी का ही क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन को आप वीडियो पॉज करके ट्राई करना। देखो यहाँ पे आप वैल्यू भी नहीं रख पाओगे। अगर आप सोचो कि पी क्यू आर की वैल्यू वन ले लें और ए बी सी की वैल्यू तीन तीन ले लेते, एक बटा तीन प्लस एक बटा तीन प्लस एक बटा तीन, तो यह तो वन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे रखोगे तो ये जीरो नहीं आएगा। तो यानी हम नंबर भी इस तरह से गेस नहीं कर पाएंगे, राइट। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन। देखो इसमें आपको बस एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है कि यहाँ इसको P by A P by, देखो टर्म तो सेम है, पी बाई ए है, क्यू बाई बी है, आर बाई सी है, वही टर्म यहाँ पे बस रिवर्स हो गया है, देख रहे हैं। और फिर उसी पी बाई ए का whole square, Q by whole square, R by C का होल स्क्वायर। तो यानी इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि कोई रोटेशन हो रहा है या कुछ हो रहा है, यानी टर्म्स हमारे सेम हैं। तो हम इसको फ्रैक्शन से बचने के लिए ऐसा करते हैं कि पी बाई ए की जगह पे हम मान लेते हैं एक्स, क्यू बाई बी की जगह पे वाई मान लेते हैं, और C by R, R by C की जगह पे, आर बाई सी की जगह पे जेड मान लेते हैं। अब देखो इससे फ़ायदा क्या हुआ हमारा कि हम जो फ्रैक्शन से बच जाएंगे, जब फ्रैक्शन से बच जाएंगे तो हम क्वेश्चन को आसानी से कर पाएंगे। तो हम कहेंगे x plus y plus z बराबर कितना हो गया वन, और वन अपान में एक्स प्लस वन अपान में वाई प्लस वन अपान में जेड बराबर कितना हो गया जीरो।
और अगर इसको हम सिंप्लीफाई कर लें तो ये कितना हो जाएगा, x plus y, y plus z, z plus x, अब नीचे हो जाएगा एक्स वाई जेड, ये बराबर जीरो हो गया, राइट। अब यहाँ से हमको पता चल रहा है कि x square plus y square plus z square का मान चाहिए। अगर हम इसकी जगह पी बाई ए की जगह पे एक्स रख लें, क्यू बाई बी की जगह पे वाई और आर बाई सी की जगह पे जेड रख लें, तो हमको चाहिए x square plus y square plus z square. तो आपको पता एक चीज़ समझ में आ गया कि एक्स वाई और plus Y Z plus Z X का एक टर्म आता है, जब इसका स्क्वायर करते हैं तीन का, तो क्यों ना हम इसका स्क्वायर करेंगे तो हमको वैल्यू मिल जाएगी। देखो x plus y plus z का अगर होल स्क्वायर करो तो ये कितना मिलेगा, x square plus y square plus z square plus two times क्या होगा, x y y z z x. तो इसका मान तो हमको जीरो हो गया, तो यह पूरी वैल्यू कितना हो जाएगी जीरो, और यह कितना है एक हमको दे रखा है, तो इस पूरे एक्सप्रेशन का मान कितना हो जाएगा one. I x square plus y square plus z square का मान पूछा कितना हो गया वन। तो इसलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस तरह के कभी क्वेश्चन अगर आए और देख रहे हो इसमें कुछ कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप फ्रैक्शन से बचो पहले, उसकी जगह पे कुछ नंबर ऐसा एज्यूम कर लो, जिससे क्या होगा फिर तो यह क्वेश्चन आसान हो जाएगा, बिल्कुल आसान हो जाएगा, राइट। कुछ दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं उनको भी देख लेते हैं, जिससे क्या होगा फिर इसके बाद कोई वीडियो बनाने की जरूरत नहीं होगी, अलजेब्रा आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया कि if A plus B minus C upon में ए प्लस बी बराबर बी प्लस सी अपान में बी प्लस सी, और इस तरह से ये दिया हुआ है, और हमको दे रखा है कि A plus B plus C का जो मान है, यानी addition A plus B plus C not equals to zero, तो हमको बताना है कि इसमें से क्या रिलेशन ट्रू होगा, कि तीनों बराबर होंगे कि तीनों बराबर नहीं होंगे, कि ए भी बराबर होगा लेकिन सी बराबर नहीं होगा, बी सी बराबर होंगे लेकिन ए बराबर नहीं होगा। तो सबसे पहले हम बराबर करके देख लेते हैं कि अगर हम बराबर सभी मान लेते हैं यह कट जाएगा तो यह कितना हो जाएगा, अगर मान लो सबकी सब, हम सभी को बराबर करके एक रख लेते हैं तो यहाँ पे एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा दो, यानी ये हमको क्या सेटिस्फाई कर रहा है, तो यह भी नहीं होगा, यह भी नहीं होगा, यह भी नहीं होगा। तो ये तो आसान था, हमको दिख गया आसानी से कि हमने बराबर रख लिया नंबर, इसकी जगह पे एक रख लिया तो यह हमारा सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। लेकिन अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इतना का होल स्क्वायर, इतना होल स्क्वायर, इतना होल स्क्वायर बराबर जीरो है, तो हमको इसकी वैल्यू बतानी है। तो यह देखो आसान क्वेश्चन है, ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। यह कब जीरो होगा, जब टू माइनस ए बराबर जीरो, फोर माइनस बी बराबर थ्री बराबर जीरो, फोर प्लस सी बराबर जीरो, यानी ए बी सी का यहाँ से हम मान निकाल सकते हैं, ठीक है। और अगर हम इसको या तो यहाँ पे ए बी सी का मान निकाल के हम डायरेक्ट पुट कर दें, ठीक है, यहाँ से ए बी सी का मान निकाल लेना, राइट, इसको पुट कर देना। और अगर देखो इसको जब सॉल्व करोगे ना तो ए बी सी का जो मान आएगा, ए का मान कितना आ जाएगा, ए का मान आ जाएगा एक बटा दो, बी का मान आ जाएगा थ्री बटा फोर, और इसका मान आ जाएगा माइनस फाइव बाई फोर, ठीक है।
यह क्या है, ये बी हो गया या सी हो गया, ठीक है। इन सभी को, इन सभी नंबर को एक बार ऐड कर लो कि यह नंबर कितना, क्योंकि हमारे ऑप्शन में जीरो है, तो ये एक बटा तीन, एक बटा चार, तो दो छः चार हो गया, दो तीन पाँच, यानी देखो A plus B plus C बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यह जीरो हो जाएगा तो यह नंबर क्या हो जाएगा, पूरा जीरो हो जाएगा, तो पूरा मान क्या हो जाएगा, जीरो। ठीक है, बताने बताने में क्वेश्चन भी हो गया। तो चलिए अब आपके लिए होमवर्क नहीं रहा आप। तो इसका आंसर क्या हो गया, फोर। हमने देख लिया, इसको निकाल लिया। देखो क्यों, देखो मेरे दिमाग में ऐसा क्यों आया कि मैं इसको पहले ऐड कर लूँ, क्योंकि देखो जब भी आपको A plus cube B cube plus C cube minus three A B C का टर्म मिला मिले तो आप इसको एक बार जरूर चेक कर लिया करो कि ए प्लस सी बराबर क्या जीरो बन रहा है, क्योंकि अगर यह बन जीरो बन जाता है तो यह पूरा टर्म क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। पिछले वीडियो में इस पर हमने क्वेश्चन खूब किया था, राइट, सॉरी इसी वीडियो में किया था। तो आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि ए अपान में one minus A, B अपान में वन बी, सी अपान में वन माइनस सी बराबर वन है, then what will be the value of one minus A, one minus B, one minus C. तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे एक आपको कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेगा। इस तरह से प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ए अपान में वन माइनस ए है और हमसे पूछ रहा वन अपान में वन माइनस ए की वैल्यू। तो देखो यहाँ पे माइनस है ना, तो यहाँ पे प्लस वन ऐड कर दो, तो देखो क्या हो जाएगा, one A plus one one minus A अपान में वन माइनस ए, तो ए ए से कट जाएगा, ये क्या मिल जाएगा वन अपान में वन माइनस ए, ठीक है। और अगर मान लो यहाँ पे, यहाँ पे यह प्लस होता, ठीक है, और हमसे इसका मान पूछता, तो यहाँ क्या करते हम एक घटा देते हैं, कितना हो जाता a minus one minus A, तो यह कट जाता, राइट। यह हमको मिल जाता माइनस वन अपान में वन प्लस वन, तो फिर माइनस तो बाहर कर लेते हैं, तो उसको हम आसानी से कर लेते हैं। तो यानी हमको पता चला कि इसमें क्या हमको करना होगा, वन जोड़ना होगा सब में। तो कितनी बार वन ऐड करेंगे, तीन यहाँ पे ऐड करेंगे, तीन ऐड करेंगे तो यह इस फॉर्म में बन जाएगा, राइट, सॉरी तीन ऐड करेंगे तो यह इस फॉर्म में बन जाएगा। तो उस तीन को क्या करेंगे, इधर लेते आएंगे, तीन नंबर हम अपने से एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं तो तीन घटाएंगे भी, राइट, तीन घटाएंगे तो इसको तीन को इधर लेके आएंगे तो ये कितना हो जाएगा, प्लस फोर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा, चौथा। अगला क्वेश्चन है कि x minus A square upon में b plus C plus x minus B का होल स्क्वायर अपान में c plus A plus x minus C का होल स्क्वायर अपान में ए प्लस बी बराबर four A plus B plus C, then x equals to. ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, राइट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यह इसको भी आप पहले वीडियो पॉज कर लीजिएगा, फिर स्वयं से ट्राई करिएगा। यह भी एसएससी में पूछा गया एक टफेस्ट क्वेश्चन में से है। और इस क्वेश्चन को करने का सबसे अच्छा तरीका होगा कि हम कि इसको ऑप्शन के थ्रू करेंगे तभी त, तभी हम हमारे लिए आसान होगा, राइट। जैसे देखो अगर हमको यहाँ पे नंबर दिखा है एक्स माइनस ए का होल स्क्वायर अपान में कितना बी प्लस सी, plus x minus b का होल स्क्वायर दिखा, यहाँ पे सी प्लस ए और एक्स माइनस सी का होल स्क्वायर दिखा ए प्लस बी बराबर four times a plus b plus c. देखो इस वीडियो को अगर आप रोक के खुद स्वयं से करोगे तो मैं यह आपको आपको इस क्वेश्चन को बनाने में काफ़ी समय लग जाएगा, राइट। अगर क्लिक कर गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके दिमाग में कुछ ऐसा आइडिया आ गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आपको क्लिक कर रहा है तो यह क्वेश्चन आपको बहुत समय ले लेगा। तो इस क्वेश्चन को बनाने का सबसे अच्छा तरीका है कि हम ऑप्शन से मदद लेंगे। तो जैसे हम यहाँ पे देख रहे हैं, अगर हम मान लो पहला ऑप्शन लेते हैं a plus b plus c का होल स्क्वायर अगर इसको बना देते हैं तो यह क्या बन जाता है, यह हो जाता है जैसे मान लो a plus b plus c का होल स्क्वायर की जगह पर अगर मान लो वाई स्क्वायर रख दें, ठीक है, तो आप यहाँ पे देखोगे कि यह बन जाएगा वाई एक्स, एक्स की जगह पे हम बोल रहे हैं कि वाई स्क्वायर और वाई स्क्वायर बराबर हमने इतना, तो यह y square minus a square बन जाएगा। तो एक ब्रैकेट में बन जाएगा वाई प्लस ए, एक ब्रैकेट में वाई माइनस ए। देखो ऐसा क्यों कर रहे हैं, जब एक ब्रैकेट में वाई प्लस ए होगा तो जो ए वाला टर्म होगा वह ए वाले टर्म से कट जाएगा, तो बचेगा बी सी और बी सी नीचे होगा कट जाएगा, तो फिर यह क्वेश्चन बड़े आसानी से हो जाएगा। देखो हमने क्या बोला, एक ब्रैकेट यह हो जाएगा a plus b plus c का होल स्क्वायर हम माइनस ए स्क्वायर अपान में ए बी प्लस सी। इसको जब और सॉल्व करेंगे तो यह हो जाएगा a plus b plus c एक ब्रैकेट में प्लस ए, और दूसरे ब्रैकेट में कितना हो जाएगा, दूसरे ब्रैकेट में हो जाएगा a plus b plus c a minus b और ए प्लस बी वाला फार्मूला लग गया। तो यहाँ से ए वाला टर्म कट जाएगा तो जो बी सी बचा यह कट जाएगा, तो ऊपर क्या बचा हमको मिला two times a plus b plus c. इसी तरह इसी तरह यहाँ पे क्या मिलेगा two times c plus a plus b, और यहाँ पे क्या मिलेगा, यहाँ पे two times b plus a plus c. तो आप देखोगे यहाँ पे टू ए, ठीक है, एक ए यहाँ पे है और एक ए यहाँ पे है, बी ए बी, सही है ना सब कुछ। तो यह हो जाएगा टू टू फोर ए, देखो यहाँ पे दो बी है, एक बी यहाँ पे, एक बी यहाँ, तो यहाँ इसे सर फोर बी और प्लस फोर सी बनेगा। तो कितना मिलेगा हमको, मिलेगा ये मिलेगा four times a plus b plus c. तो यही हमको इसके बराबर दिया, देखो सेटिस्फाई हो गया। तो इसमें हम क्या करेंगे, रिवर्स जाएंगे, राइट, ऑप्शन से करेंगे तभी ये क्वेश्चन बन पाएगा, अन्यथा आपको ये नंबर आप सोच ये समझ में नहीं आएगा कि इस क्वेश्चन में हम आगे कैसे प्रोसीड करें, क्योंकि यहाँ पे हमारे सामने नंबर भी हम नहीं रख सकते। तो एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, राइट। मैं इसको बोलूँगा कि अभी तक हमने जितना अच्छा जितने क्वेश्चन बनाए उनमें से उनमें से एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन ये होगा, राइट। तो इस इस क्वेश्चन को आप रिवाइज करना दोबारा, और अगर अपने से भी प्रयास करना है कि क्या आप कुछ अल्टरनेट ढूंढ पाते हो, क्या कोई और तरीका आपके दिमाग में आ रहा है, इस क्वेश्चन को ऑप्शन के अलावा किसी और तरीके से किया जा सकता है, तो ज़रूर प्रयास करना, ठीक है।
अब हम अपने अलजेब्रा के लास्ट क्वेश्चन पे आ चुके हैं और यह इस वीडियो का भी लास्ट क्वेश्चन होगा, राइट। यह हमारे क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। तो हमको दिया है कि फंक्शन एफ ऑफ एक्स बराबर one minus one by x minus one by one by x plus one, then what is the value of F one, F two, F three, कहाँ तक, दस तक। तो जब एफ वन बराबर वन रखोगे, एफ वन बराबर वन रखोगे तो कितना मिलेगा, वन अपान में वन माइनस वन अपान में कितना, टू, तो कितना मिलेगा, यानी प्लस होगा, सॉरी हाफ आ जाएगा। इसी तरह जब एफ दो रखोगे तो कितना मिलेगा, एक बटा में दो माइनस एक बटा में तीन, तो ये कितना हो जाएगा, एक बटा में छः। इसी तरह आगे देखिए, या हम इसको सॉल्व क्यों कर रहे हैं, ये तो नंबर कट जाएगा आपस में। इसी तरह देखो आगे जब तीन रखोगे तो ये कितना हो जाएगा, एक बटा में तीन या एक बटा में चार। इसी तरह कहाँ तक हमारा निकालना है, एक बटा टेन तक निकालना है, एक बटा में दस माइनस एक बटा में ग्यारह। तो देख रहे हो कि ये दो वाला टर्म कट जाएगा, तीन तीन, इसी तरह यह दस वाला भी कट जाएगा, तो बचेगा क्या, वन अपान में, यानी वन माइनस वन अपान में एलेवन, तो ये कितना हो जाएगा, ग्यारह, दस बटा में ग्यारह, कौन सा होगा, दूसरा। इस तरह आप सबका बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट SSC CGL के लिए खास तौर पे अलजेब्रा कंप्लीट हुआ। और इसमें हमने अभी तक जितने भी वीडियो कंप्लीट किए हैं, जितने अभी हमने अर्थमेटिक्स से लेके पढ़ा है, सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे कराने का प्रयास किया गया, क्योंकि आपने देखा होगा कि जितने भी हमने क्वेश्चन किए, जो भी सत्तर अस्सी क्वेश्चन लगभग, सभी क्वेश्चन में क्या था कि कुछ ना कुछ अलग कॉन्सेप्ट अप्लाई हो रहा था, राइट। हर एक क्वेश्चन क्या है कि दूसरे क्वेश्चन से डिफरेंट था। इतनी वैरायटी आपको कहीं भी किसी भी सेलेब किसी भी टॉपिक में नहीं मिलेगी, राइट। इतना देखो ट्रिग्नोमेट्री में भी हर क्वेश्चन अलग होता है, लेकिन वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे वहाँ के क्वेश्चन बनाने आसान होते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है हर क्वेश्चन में अलग तरीके से सोचना पड़ता है। जैसे पीछे वाला क्वेश्चन, जो पिछला क्वेश्चन था, अब यह क्वेश्चन अगर हमारी प्रैक्टिस ना हो, राइट, तो हम बना नहीं सकते रियल टाइम कभी भी क्वेश्चन एग्जाम में, ठीक है। अलग बात है कि आप बहुत अलग सोच ले गए, अगर वहाँ पे दिमाग में क्लिक कर गया तो अलग बात है, अन्यथा आप उस तरह से रियल टाइम में आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाते। तो इस तरह से हमने जितना भी लगभग क्वेश्चन बन सकता था उसको कवर किया और बड़ी मेहनत से हमने इस वीडियो को बनाया। मैं चाह रहा था कि मैक्सिमम आउटपुट मिले और आपको एक भी क्वेश्चन ना ऐसा छूटे और ऐसा भी ना हो कि किसी सेम क्वेश्चन को बार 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 रिपीट किया जाए। अलजेब्रा के नाम पे मैंने देखा कि लोगों लोग क्या है, बस आपको यही mixed fraction one plus one upon में one plus one by two इस तरह का आप देखोगे यूट्यूब पे दुनिया भर का मिलेगा आपके प्लस वन बाई टू, इस तरह के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। या कभी कभार पूछे जाना है, एक क्वेश्चन आएगा और उसके लिए भी हम ट्रिक रटेंगे तो फिर हो चुका ना। अब ये सारे क्वेश्चन जो देखे आपने ये सब सब एग्जाम में आ चुका है, तो इनको कौन सॉल्व करेगा अगर एक क्वेश्चन के लिए आप उतना दिमाग लगा रहे हो। तो जहाँ पे नेसेसरी होगा, जहाँ पे हमको कुछ याद करना होगा वहाँ पे हम याद करेंगे। जैसे यही था, हमने हम कहीं आपको वन अपान में ए प्लस टू कहीं भी हमने फार्मूला नहीं लगाया, मैंने एक बार बस बता दिया, आप विजुलाइज करके देखो, विजुलाइज करोगे तो चीज़ें हो जाएंगी। अब इसके लिए अलग से फार्मूला रटेंगे। चलो ठीक है, अभी आप अलजेब्रा पढ़ रहे हो, अभी आपने तुरंत तुरंत याद किया फार्मूला और उसी पे पता चला आप पचास क्वेश्चन किए जा रहे हो तो आपको तो फार्मूला वह वह क्या हो जाएगा, मैकेनिकल हो जाएगा, यानी आपके मैनुअली आप करने लगोगे, राइट। लेकिन जैसे ही आपने टॉपिक शिफ्ट किया, स्विच किया, अभी आप ज्योमेट्री में गए, उसमें भी दो हफ्ता तीन हफ्ता लग गया तो पता चला वो फार्मूला भूल जाएगा। तो ऐसी पढ़ाई ना करिए, यानी अगर आपने आज टॉपिक कवर कर लिया तो अगर कल आपको टेस्ट देना पड़ जाए, कल एग्जाम देना हो जाए, तो आप प्रिपेयर रहिए। ऐसा ना रहे कि आपको अभी अगर हम आप रिवाइज नहीं कर पाएंगे तो हम दे नहीं पाएंगे, तो इस तरह से पढ़िए, राइट। तो इसके बाद हम पढ़ेंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, वह भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है सीजीएल के पर्सपेक्टिव से। फिर उसके बाद हमारा आगे हम कंटिन्यू करेंगे, राइट। तो क्लासेस अगर आपको बहुत पसंद आ रही हैं, ठीक है, तो आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर इसको शेयर करें, ठीक है। तो अब अगली क्लास में मिलेंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।